ओम शांति। हम सब सीधा होकर बैठें और दो मिनट के लिए साइलेंस में बैठेंगे। हमारा मन सारा दिन में बाहर की दुनिया की तरफ सब चीज़ों का ध्यान रखता है। दुनिया में क्या हो रहा है, विश्व के कोने-कोने में क्या हो रहा है, वो भी हमें पता होता है। लेकिन सब तरफ ध्यान रखते हुए कई बार हमारा उस तरफ ध्यान नहीं जाता जो जगह सबसे समीप है, है अपना मन, कि मेरे मन के कोने-कोने में क्या हो रहा है। सो आज के दिन को ही चेक कर लेते हैं, आज का सारा दिन कैसा रहा। बाहर नहीं, मन के अंदर आज का सारा दिन कैसा रहा। सो बाहर से दुनिया से ध्यान हटाइए और बिल्कुल यहाँ लेकर आइए कि आज सारा दिन इस अंतर जगत की दुनिया में क्या हाल चाल रहा, संकल्प कैसे चले, भावनाएं कैसी रही, सबके बारे में सोचा तो कैसे सोचा, किसी परिस्थिति के बारे में सोचा तो कैसा सोचा। अच्छे से चेक करें, क्या मेरे मन पर कोई दाग लगा? सिर्फ दाग। आज मेरे मन पर कोई दाग लगा? आज मेरे मन पर कोई घाव लगा? कोई ऐसा संकल्प जिससे मेरे मन को थोड़ा सा दर्द हुआ?
थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं था। और फिर रिवाइंड कीजिए कि सिर्फ आज दिन नहीं, लेकिन क्या मेरे मन के कोनों में कोई भी ऐसी बात है, क्या मेरे पास कोई ऐसी आदत है, क्या मेरा कोई ऐसा संस्कार है जो मेरी आंतरिक शक्ति को घटाता है। अच्छे से देखना है। कोई ऐसी आदत, अगर आज हम अपने शरीर के स्वास्थ्य को चेक करें तो अपने आप को नंबर दीजिए, दस में से कितने देंगे शारीरिक स्वास्थ्य को, शारीरिक शक्ति को दस में से कितने नंबर देंगे? और नंबर दीजिए अभी फिजिकल हेल्थ। और फिर नंबर दीजिए अपने मन की शक्ति को, दस में से नंबर दीजिए कि मैं अपने मन को कितना शक्तिशाली, हर परिस्थिति में सदा स्थिर, अचल, एक रस, नंबर दीजिए अपने आप को। आज ये नंबर देना होगा। अपने मन की शक्ति को नंबर दीजिए। और फिर कोई एक बात को चेक कीजिए कि ये एक चीज़ अगर मैं अपने अंदर परिवर्तन करूं तो मेरी शक्तियां बढ़ जाएंगी। क्या मुझे पता है कौन से परिवर्तन से मेरी शक्तियां बढ़ जाएंगी? और अब एक संकल्प करें, मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ। मैं अपने मन का मालिक, मेरा मन मेरे अनुसार चलता है। हर संकल्प, हर सोच मेरी चॉइस है। मैं शक्तिशाली आत्मा, इस मन की मालिक, इन कर्म इंद्रियों की मालिक, स्वराज्य अधिकारी आत्मा हूँ, खुद पर राज्य करती हूँ। मैं आत्मा राजा हूँ। मेरा मन मेरा कहना मानता है। मेरी कर्म इंद्रियाँ मेरे अनुसार चलती हैं। मैं राजा हूँ, स्वराज्य अधिकारी आत्मा, शक्तिशाली आत्मा। ओम शांति। किस किसने अपने शरीर के स्वास्थ्य के लिए अपने आप को नंबर दिया? नंबर दिया। सभी सेवाधारी अपनी अपनी जगह पर जाकर बैठ जाएंगे, खड़े नहीं होना कोई भी। और दरवाज़ा खोल दो पीछे का, कोई खड़े नहीं हो। हाँ जी, शरीर के स्वास्थ्य के लिए नंबर दिया, मन की शक्ति के लिए नंबर दिया, मन की शक्ति के लिए नंबर दिया। किस आधार पर दिया? शरीर का स्वास्थ्य के लिए नंबर देना तो पता है कैसे देना है। शरीर के स्वास्थ्य के लिए नंबर किस आधार पर देते हैं? कैसे चेक किया कि मेरा शरीर हेल्दी है, परफेक्ट हेल्दी है, हेल्दी है, थोड़ा हेल्दी है, थोड़ा कभी-कभी, किस आधार से, बेसिस क्या है उसका, किस आधार से चेक किया? एनीबडी किस आधार से चेक किया? मैं तो नंबर कैसे दिए फिर, किस आधार से चेक किया? हाँ जी, अच्छा, मेडिकल टेस्ट की रिपोर्ट कैसे आती है उस आधार से दिया। और
सुबह प्रातःकालीन जल्दी उठते, प्रातःकालीन जल्दी उठते।
हाँ जी, शरीर की शक्ति, शरीर हेल्दी कितना है वो हम किस आधार से चेक करते हैं? हाँ जी,
Able to focus properly.
Focus properly, हाँ जी, और any deviation from normal, but what kind of deviation?
Energy level कितना है?
Energy level कितना है, हाँ। और शरीर का स्वास्थ्य कैसे चेक करते हैं? अच्छा, मन की शक्ति का कैसे चेकिंग किया? अच्छा, किसने अपने आप को टेन ऑन टेन दिया? दूसरों का हाथ नहीं चेक करना है इसमें, और कितने भी नंबर दिए हों उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हमारा एम तो टेन ऑन टेन पहुंचने का है, है ना। इट डजेंट मैटर कि अभी कितने मार्क्स हों, लेकिन इम्पोर्टेंट होता है चेक करना तो सही कितने नंबर हैं। मीन्स चेक करना तो सही कि मेरी शक्ति कितनी है। जैसे हम बीच बीच में चेक करते हैं कि फ़ोन की बैटरी कितनी चार्ज है, हमें पता है कि हम उसको फुल चार्ज कर सकते हैं, लेकिन चेक तो करना पड़ेगा कि फुल है, एट्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट है। नहीं चेक किया तो, नहीं चेक किया तो, नहीं चेक किया तो जब ज़रूरत होगी तब कुछ आपको बहुत अर्जेंट कॉल करना है, अभी आप एक क्राइसिस के अंदर अटके, लेकिन उस समय ही फ़ोन नहीं चल रहा, तो कोई बोलेगा चेक क्यों नहीं किया था कि कितनी बैटरी थी? तो हम कहेंगे मुझे लगा, नहीं लगा मतलब चेक करना चाहिए था ना। तो कोई चीज़ हमारे पास है लेकिन हमने चेक नहीं किया तो वो समय पर हम बस अपना चल रहे हैं नॉर्मल और चेक नहीं कर रहे। और जीवन में अचानक कोई बात आती है और वो बात सामना करने के लिए शक्ति चाहिए, लेकिन जितनी शक्ति उस बात को सामना करने के लिए चाहिए उतना बैटरी में उस टाइम पावर नहीं है। और जब बैटरी में पावर नहीं होती तो वो बात बड़ी हो जाती है और हम, और फिर हम क्या कहते हैं, कितनी बड़ी बात थी। बातें बड़ी होती हैं, बातें बड़ी होती हैं। जैसे अगर ये टेबल उठानी हो अभी और हर एक को आना पड़े स्टेज पर और इस टेबल को उठाना हो, तो कोई कहेगा कि ये टेबल कितनी, कोई कहेगा ये टेबल कितनी भारी है, कोई कहेगा मुझसे तो हिलती भी नहीं है, और कोई कहेगा ये तो कितना आसान है, पर टेबल तो वही है, टेबल तो वही है, किसी से हिलती भी नहीं और किसी से आराम से उठ सकती है। किस बेसिस पर? शक्ति। लेकिन हम ये नहीं कहते उस टाइम मेरे पास शक्ति कम है, हम कहते टेबल भारी है।
इस टेबल को थोड़ा हल्का बनाओ, मैं ठीक हूँ, टेबल भारी है। ऐसे ही जब सिचुएशन आती है, हम ये नहीं कहते मेरी शक्ति कम है, हम कहते बात बड़ी है। बात का साइज़ कैसे डिसाइड होगा? बात का साइज़ कैसे डिसाइड होता है? हम कहते हैं ना, जैसे ही कोई बात आती है तो हम एक तुरंत एक थॉट क्रिएट करते हैं। कोई कहते हैं कितनी बड़ी बात, कोई कहता है बहुत बड़ी बात, कोई कहता है हाँ बड़ी बात तो है, कोई कहता है छोटी सी बात, कोई कहता है इसमें क्या बात। और कई बार फिर उसी बात पे झगड़ा होता है, आपको ये बात छोटी दिखाई देती है, और दूसरा कहते है तुमने इतनी सी बात को इतना बड़ा बनाया हुआ है। तो बात के साइज़ पे आर्ग्यूमेंट चलता है, तुम तो छोटी-छोटी बातों को बड़ा बना देते हो। सामने वाला कहता है आपको तो कोई बात इम्पोर्टेंट ही नहीं लगती है, क्योंकि आपको तो अपने ऑफिस के काम से फुर्सत नहीं है, तो आपको घर की बातें इम्पोर्टेंट नहीं लगती हैं। तो बात तो साइड पे होती है, डिस्कशन किस पे होता है कि बात का साइज़ कितना है, क्योंकि उसी फैमिली में दो लोगों के लिए उसी बात का साइज़ अलग-अलग होता है। लेकिन हम ये समझ नहीं पाते हैं कि दूसरे वाले को इसका साइज़ अलग क्यों लग रहा है, क्योंकि हमें लगता है जितना साइज़ मुझे लग रहा है उतना ही सबको लगना चाहिए। तो अगर मुझे बात बड़ी लग रही है, मुझे लगता है जिसको छोटी लग रही है वो केयरलेस है, और जिसको छोटी लग रही है उसको लगता है सामने वाला बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट करता है, इतनी सी बात को इतना बड़ा बना के रखा हुआ है। लेकिन हर एक जो उस बात को साइज़ दे रहा है, क्या वो राइट है या रॉन्ग है? वो साइज़ जो दे रहे हैं वो राइट है या रॉन्ग है? राइट है, क्योंकि वो साइज़ किस बेसिस पे देंगे? वो साइज़ किस बेसिस पे देंगे? इसीलिए कभी भी दूसरे के साइज़ को ऊपर क्वेश्चन मार्क नहीं करना। तुम्हें इतनी बड़ी क्यों लग रही है ये बात? लग रही है इसलिए तो बोल रहे हैं, लग रही है इसलिए तो बोल रहे हैं। लेकिन वो एक साइन है कि मेरा बातों को सामना करने की, बातों को सामना करने की शक्ति कितनी है। तो टेन ऑन टेन हाथ उठाइए। नाइन, एट, ऊपर, सेवन, सिक्स, फाइव, फोर, थ्री, टू, किस बेसिस पे दिया टू? अच्छा वन, वन तो आए नहीं होंगे, उनके लिए यहाँ आना भी बहुत बड़ी बात है।
ताकत नहीं होती है उतनी, और ताकत नहीं होती है मतलब प्रायोरिटी नहीं रखते उसको, प्रायोरिटी ही नहीं रखते, क्योंकि उस तरफ तो ध्यान ही नहीं गया, क्योंकि सारा ध्यान किस तरफ चल रहा है? सारा दिन बाहर चल रहा है। वैसे ये नंबर किस बेसिस पे दिए अपने आप को? हो सकता है बेसिस ही रॉन्ग था, शायद मार्क्स चेंज हो जाए अभी। किस बेसिस पे दिया अपने आप को नंबर? 8 9 2 2 तो पता नहीं कैसे दिया 2 आपने अपने आप को। अब आप चेक करवाओ किस बेसिस पे, क्राइटेरिया होना चाहिए ना, मैंने मार्किंग कैसे दिया अपने आप को। इसका तो कोई टेस्ट होता नहीं है, इसका तो कोई चेकअप होना नहीं है, इसकी पावर किसी डॉक्टर ने भी नहीं आपको बतानी है, इसकी पावर किसने डिसाइड करनी है? मैंने खुद। तो आप बताइए कि क्या क्राइटेरिया होने चाहिए चेक करने के लिए कि मेरा माइंड पावरफुल है या थोड़ा सा, या थोड़ा सा, एंड इट डजेंट मैटर कहाँ है, क्योंकि जाएगा तो 10 ऑन 10। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अपने आप से पूछिए 10 ऑन 10 चाहिए? नहीं चाहिए तो फिर बात आ नहीं रह के चाहिए। 10 ऑन 10 चाहिए नहीं चाहिए? क्या हो जाएगा जीवन में अगर 10 ऑन 10 हुआ? क्यों चाहिए? क्या होगा? व्हाट डज इट मीन? इसका मीनिंग क्या है कि मेरा माइंड पावरफुल 10 ऑन 10, इसका मीनिंग क्या है? इससे लाइफ में क्या चेंज आएगा? हाँ जी, किसकी शक्ति आ जाएगी? हर परिस्थिति में क्या करने की शक्ति आ जाएगी? सहन करने की शक्ति आएगी। नंबर 1, सहन करने की शक्ति। अच्छा, और कौन सी शक्ति आएगी? 10 ऑन 10 पावरफुल माइंड क्या करेगा सारा दिन के अंदर? स्टेबल रहेगा हर सिचुएशन में। अभी जस्ट विजुअलाइज, कोई भी बात आई स्टेबल। और स्टेबल का ऑपोजिट क्या होता है? स्टेबल का ऑपोजिट क्या है? अनस्टेबल नहीं बोलेंगे। स्टेबल का ऑपोजिट डिस्टर्ब होना, डिस्टर्ब होना। स्टेबल मतलब एक रस, और डिस्टर्ब मतलब ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों। ग्राफ कैसे जा रहा है? ऊपर नीचे ऊपर नीचे, कभी बहुत एक्साइटेड, फिर कभी एकदम लो। तो एक सहन करने की शक्ति आएगी, दूसरा स्टेबल हो जाएंगे। एनीथिंग एल्स? क्रिएटिव हो जाएंगे, बहुत बढ़िया। ऐसे थॉट्स आएंगे जो किसी ने कभी सोचे भी नहीं होंगे। Creative, out of the box, different. क्योंकि वो थॉट कहाँ से होंगे? वो थॉट माइंड के ऊपर लेयर से नहीं होंगे, वो अंदर सबकॉन्शियस माइंड से, जिसको हम कहते हैं इंट्यूशन। लेकिन इंट्यूशन की थॉट कब पता चलेगी? जब ऊपर का मन क्या होगा?
इंट्यूशन है ना, वो अंदर है। मतलब जैसे पानी की लेयर ऊपर की अगर शांत होगी तब नीचे क्या पड़ा है वो दिखाई देगा, लेकिन ऊपर अगर तो नीचे क्या है वो कुछ भी नहीं दिखाई देगा। तो जैसे ही ये top layer of the mind silent होती है तो बड़े बहुत बढ़िया बढ़िया आंसर निकल कर आते हैं। और जब ऊपर के माइंड में शोर होता है तो हम छोटी छोटी बातों को लिए दूसरों को पूछते हैं, आपको क्या लगता है मुझे क्या करना चाहिए? लाइफ हमारी, प्रॉब्लम हमारी, कर्मा हमारा, भाग्य हमारा बनने वाला है, और दूसरे को पूछते हैं हमें क्या करना चाहिए। लेकिन क्यों पूछते हैं? क्योंकि माइंड इतना शोर मचा रहा है तो शोर में सल्यूशन की आवाज़ सुनाई नहीं देती है। जिसके लिए हम कहेंगे मेरी कॉन्शियंस क्या कहती है कि मुझे क्या करना चाहिए इस समय, तो वो कॉन्शियंस बोल रही है लेकिन शोर बहुत है, तो उस शोर में मुझे अपना ही आंसर सुनाई देने वाला नहीं है। तो वो आंसर सुनने के लिए मुझे शोर को क्या करना पड़ता है? कोई आपसे बात कर रहा है लेकिन आसपास बहुत शोर है, लेकिन वो सामने वाला आपको बहुत वैल्यूबल बात बता रहा है, लेकिन शोर बहुत है। और जब शोर बहुत है आपको वो वैल्यूबल बात सुनाई नहीं देगी, सुनाई दी तो समझ नहीं आएगी, और अगर वो हुआ तो निर्णय राइट नहीं लेंगे, और जब निर्णय राइट नहीं लेंगे तो कर्म चेंज हो जाएगा, और कर्म चेंज हो गया तो भाग्य बदल जाएगा। सिर्फ क्यों बदला? जब वो आवाज़ आ रही थी तो शोर बहुत था, और इसीलिए कई बार डिसीशंस थोड़े से, और फिर इसलिए अब डिसीजन लेने से डर लगता है कि कहीं मेरे डिसीजन का परिणाम गलत नहीं होना चाहिए, इसलिए किसी और से पूछो। और आजकल हमारे पास वो डिवाइसेस आ गए हैं ना जो हर चीज़ का आंसर देते हैं, तो हम उसको बोलते हैं आपको क्या लगता है मुझे क्या करना चाहिए, तो चुनु चुनु वो आवाज़ देता है उधर से वहाँ से कुछ। तो हमने अपने कर्म अपने भाग्य के डिसीजन भी डिवाइसेस से पूछने शुरू कर दिया है। तो कहीं ना कहीं तो, तो इसलिए जब ये मन का शोर शांत होगा तो ऐसे ऐसे आंसर मिलेंगे जो हम कहेंगे अरे ये मैंने तो सोचा भी नहीं था कि ये ऐसे भी हो सकता है। इसको कहेंगे इंट्यूशन। इंट्यूशन तो क्रिएटिविटी बढ़ जाएगी, शोर ख़त्म हो जाएगा, और क्या होगा, सहन शक्ति आएगी, स्थिरता आएगी, इंट्यूशन आएगा, और कोई बात आएगी टेन ऑन टेन में? हाँ, वो तो हैप्पी रहेंगे, फिर सहन हो गया तो हैप्पी भी रहेंगे। और क्या हो, रिस्पॉन्ड राइट करेंगे।
रिस्पॉन्ड करना सीखेंगे।
और क्या करेंगे,
एनर्जेटिक है।
एनर्जेटिक। अब एनर्जेटिक को भी कैसे पता चलेगा? एनर्जेटिक कैसा फील करता है? एनर्जेटिक थका हुआ नहीं होगा मन। हम में से कौन कौन थक जाता है शाम तक? कौन कौन सुबह भी थके हुए होते हैं? सुबह उठते कैसे हैं? किसका सुबह उठकर थोड़ा सा सोने का मन करता है? हाथ उठाओ। सुबह उठकर सोने का मन करता है। तो सोने का मन किसका करता है? जो फ्रेश है उसका सोने का मन थोड़ी करता है। सोने का मन किसका करेगा? जो एनर्जाइज्ड नहीं है। तो सबसे पहले तो सुबह सुबह ही चेकिंग हो जाती है कि एनर्जी लेवल कितना है। सोने का मन करता है, कहते पाँच मिनट और सो लूँ। पाँच मिनट में क्या होगा ऐसा जो छः घंटे में नहीं हुआ? लेकिन जब हम थके हुए होते हैं ना, तो हम कहते हैं पाँच मिनट रेस्ट दो, अब मैं उठता हूँ। लेकिन हमारे पास वो भी टाइम नहीं है सुबह, तो उस थके हुए मन को हम उठा कर क्या करते हैं, फिर सारा दिन उससे काम कराते हैं। फिर अगले दिन वो सोता है, हमें लगता है वो रेस्ट कर लेगा, लेकिन वो सुबह फिर थका हुआ उठता है। And over a period of time जब हम एक थकी हुई चीज़ को चलाते जाते हैं, चलाते जाते हैं, चलाते जाते हैं, तो वो थकी हुई चीज़ फिर सिर्फ थकावट न रहकर फिर चिड़चिड़ापन होने लगता है, फिर गुस्सा आ जाता है। जैसे कभी कोई रात को न सोया हो किसी काम के कारण, कोई प्रोजेक्ट के कारण, और तीन रातों से सोया ना हो, तो वो ना इरिटेबल होने लगता है। तो आसपास के लोग उसको समझते हैं, कहते कुछ मत बोलो, तीन दिन से सोया नहीं है ना, अभी एक दिन सोएगा सब ठीक हो जाएगा। लेकिन वो तीन दिन हो तो ठीक है, लेकिन जब वो आदत ही बन जाए तो थोड़ी एक दूसरे हमें को समझने वाले हैं लोग आसपास। बट जो हम इरिटेबल हो गए हैं, जो हम रिएक्ट करते हैं, जो हम गुस्सा भी इस तरह से करते हैं, ये हमारी आदत नहीं है एक्चुअली, ये हमारा थका हुआ मन है। अब ये मन इतना थकता क्यों है? क्या करके थकता है ये सारा दिन? हमारी लाइफ तो कितनी कंफर्टेबल हो गई है। हम में से कौन-कौन तब थे जब फ़ोन नहीं था, टीवी नहीं था, गाड़ियाँ भी नहीं थी हमारे घर में, घर भी छोटे थे, साधन भी कम थे, रसोई में भी इतने साधन नहीं थे, हर चीज़ अपने हाथ से ही करनी पड़ती थी। हम में से कौन-कौन था उस ईरा के अंदर?
साधन कम थे, मेहनत ज़्यादा थी, काम भी ज़्यादा थे, लेकिन थके हुए कम थे। ऐसे कैसे हो सकता है लेकिन कि मेहनत ज़्यादा लेकिन फ्रेशनेस एनर्जी ज़्यादा। आज सब कुछ आराम से, साधन ही हमारे सारे काम कर देते हैं, हम तो कम ही काम करते हैं, बाकी तो साधन ही करते हैं। तो हम किस चीज़ से थके हुए हैं? और शरीर थके तो थके, मन क्या करके थका हुआ है? मन क्या करके थकता होगा सारा दिन? सोच सोच के थक जाता है। इतना सोचता है, इतना सोचता है, ऐसा मन करता है यहाँ स्विच होना चाहिए, पाँच मिनट चुप रहो। साइलेंस नहीं है यहाँ। यहाँ का साइलेंस हम क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ साइलेंस नहीं है। अभी अगर ट्राई करें कि मन को कहें स्टॉप, तो स्टॉप, कितनी देर वो स्टॉप रह सकता है? तो इसका मतलब ये नॉन स्टॉप सोच रहा है, रात को भी सोच रहा है। और जिस स्पीड पे ये दिन में सोचता है, अगर रात को इसकी स्पीड को धीमा ना किया जाए तो क्योंकि हम फिज़िकली भी थके हुए हैं, सोच सोच के भी थके हुए हैं, हम सो जाते हैं। लेकिन हमने इसकी स्पीड को धीमा नहीं किया सोने से पहले, तो ये रात को भी सोचता रहता है। और कई बार तो हम रात को सोने से पहले ऐसी चीज़ें करते हैं, ऐसी चीज़ें कोई देखते हैं, ऐसी चीज़ें सुनते हैं, ऐसी चीज़ें पढ़ते हैं, जिससे इसका शोर कम होने के बजाय, कौन-कौन ऐसा कुछ करता है जिससे इसका शोर बढ़ता है रात को सोने से पहले? नहीं, सोने से पहले फ़ोन को देखना, सोने से पहले सीरियल देखना जिसमें घर टूट रहे हैं, शोर मच रहा होता है उन सीरियल में, आराम से थोड़ी बात करते हैं वो। वो इसलिए शोर मचाते हैं, नहीं तो हम टीवी की तरफ देखेंगे नहीं। तो वो शोर मचा के बोलते हैं, ज़ोर से बोलते हैं, फिर तीन तीन बार सेम लाइन बोलते हैं। हमें लगता है ये टाइम पास है, एंटरटेनमेंट है, लेकिन हमें ये नहीं पता वो शोर हमारे अंदर चल रहा है अब। फिर हम सोने से पहले दुनिया की खबरें देखते हैं जहाँ शोर मच रहा है। सारा दिन में इतना शोर नहीं होता जितना फिर सोने के पहले ये सारी चीज़ें देखकर शोर मचना शुरू होता है। शोर मतलब टू मच थिंकिंग। तो अगर हमारा टेन ऑन टेन हुआ माइंड, तो हमारी थॉट्स क्या हो जाएंगे? जब माइंड ज़्यादा सोचता है, हर एक चेक करना, जब माइंड ज़्यादा सोचता है तो क्वालिटी, जैसे सडनली कोई बात आई और आपका माइंड ने जल्दी सोचना शुरू किया, तो उस समय क्वालिटी बहुत पीसफुल होती है।
जिस दिन मन पे कोई शोर चल रहा होता है नॉर्मल से ज़्यादा, उस दिन नींद नहीं आ रही होती है। होता है कि नहीं? नींद नहीं आ रही, क्योंकि माइंड पे कोई बात चल रही है जिससे हम माइंड को स्लो डाउन नहीं कर पा रहे। आजकल बहुत लोगों को नींद ही नहीं आती है और कुछ लोगों को सोने के लिए दवाई लेनी पड़ती है। दवाई लेने से क्या करते हैं, उस शोर को थोड़ी देर के लिए दबा देते हैं, बंद नहीं कर सकते, सिर्फ दबा सकते हैं। और हम उतनी स्थिति तक पहुंच गए, हमने दवाइयाँ भी लेनी शुरू की, ये भी करना शुरू किया, वो भी, सब कुछ किया, लेकिन सिर्फ हमने रुक कर ये नहीं चेक किया कि ये जो शोर मच रहा है हम इसी को क्यों ना धीमा करें। तो हमने अपने मन को परिवर्तन करने का कुछ नहीं सोचा। क्यों नहीं सोचा? क्योंकि हमें ये पता ही नहीं था कि मन मेरे मन मेरे कंट्रोल में है। क्योंकि दुनिया ने क्या कहा, मन क्या है, क्या कहावत है मन के लिए दुनिया में? मन चंचल है। और कैसे भागता है मन? कैसे भागता है? जैसे एक बेलगाम घोड़ा है। दुनिया ने बोला तो हमने कहा राइट, मेरा मन भी वैसे ही भागता है। किसका मन है ये? मन किसका मन है? किसका मन है ये? मेरा मन है। किसके अनुसार चलेगा? मेरे अनुसार चलेगा। जब हम दूसरों को कहते हैं कि मैं जो कह रही हूँ वैसे करना, तो हम किसके मन को कंट्रोल कर रहे हैं? उनके मन को कंट्रोल कर रहे हैं कि मैंने जो कहा आपको वैसे करना चाहिए। क्या लोग हमारा कहना मानते हैं? लोग हमारा कहना मानते हैं या नहीं मानते हैं? अगर आप किसी को कहो ये करना है तो वो मानता है कहना या नहीं मानता है? लोग आपका कहना नहीं मानते? ऑफ कोर्स मानते हैं। सब लोग हमेशा कहना नहीं मानते हैं, लेकिन कहना तो मानते ही हैं। अब अगर आपने किसी को कहा ये करना है, वो मानता है। अभी जैसे सब खड़े थे, मैंने कहा कोई खड़े मत रहो, बैठ जाओ, माना ना तुरंत। लेकिन अगर मैं अपने मन को अभी कहूँ बैठ जाओ चुपचाप, उतने जल्दी मानेगा? दूसरों के मन ने मेरा कहना मान लिया, दूसरों के मन ने मेरा कहना मान लिया, मेरे मन ने दूसरों का कहना मान लिया, सिर्फ मेरा मन। दूसरों को हम कहते हैं वो मान जाते हैं, हम दूसरों को कहते हैं वो हमें कहते हैं, हम एक दूसरे की बात मान जाते हैं। लेकिन हम खुद को कहते हैं तो कहते हैं मन मेरे कंट्रोल में नहीं है। क्यों ऐसा हुआ? क्यों ऐसा हुआ? क्यों ऐसा हुआ?
क्यों ऐसा हुआ? टू मच थिंकिंग तो सामने वाले का मन भी करता है, लेकिन वो हमारा कहना मानते हैं क्योंकि हमने खुद के मन के साथ कभी बैठकर, उसकी तरफ देखकर, उसका ध्यान रखकर, उससे प्यार से बात करके, जब वो रो रहा था तो उसको प्यार से चुपा चुप करा के, हमने कुछ किया ही नहीं, वो करता गया, हम अपना काम करते गए। हमारे कहे इसके लिए मेरे पास टाइम नहीं है। तो जिसके साथ रिश्ता नहीं बनेगा ना, फिर वो कहना नहीं मानता, क्योंकि उसके साथ रिश्ता ही नहीं बनाया है, उसके साथ रिश्ता ही नहीं बनाया है, उसको डिसिप्लिन ही नहीं किया है, उसको राइट एंड रॉन्ग सिखाया ही नहीं है। अगर बच्चे को छोटी उम्र में सिखाया ना जाए कि राइट क्या है रॉन्ग क्या है, तो वो बच्चा डिसिप्लिन्ड नहीं होगा। और जब वो बच्चा गलत तरह से व्यवहार करता है तो सब लोग क्या कहते हैं, माँ बाप ने कुछ सिखाया नहीं। सिखाना पड़ता है, ऐसे नहीं कि उसको अपने आप आ जाएगा। बच्चे को सिखाना पड़ता है, ऐसे नहीं करना है, थैंक यू बोलना है, सॉरी बोलना है, प्लीज़ बोलना है, शुक्रिया बोलना है, चीज़ें उठाकर नहीं लानी है किसी की, वापस रख कर आओ। अगर नहीं सिखाया तो वो तो कहीं से भी कुछ भी उठा के लेकर आएगा, उसको क्या पता कि राइट क्या है रॉन्ग क्या है। क्या हम अपने मन को सिखाते हैं कैसा सोचना है कैसा नहीं सोचना है? जब सिखाया ही नहीं तो वो तो कैसे भी सोचेगा फिर। लेकिन उसके लिए हमें खुद पता होना चाहिए कि कैसा सोचना चाहिए और कैसा सोचना नहीं चाहिए। तो जो शोर मचता है वो शोर इसलिए मचता है क्योंकि क्वालिटी ऑफ थिंकिंग राइट अगर नहीं होगी तो क्वांटिटी बढ़ जाएगी। जब क्वालिटी सही होगी तो क्वांटिटी कम होगी। तो क्वालिटी और क्वांटिटी का दोनों का इकट्ठे कनेक्शन है। किसी के बारे में अच्छा सोचिए, अभी अभी करिए, किसी एक को चूज़ कीजिए और उनकी विशेषताओं का चिंतन कीजिए, उनकी अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ का चिंतन कीजिए और गिनिएगा कितनी थॉट्स निकलती हैं। वन टू, अच्छाइयाँ एक ही पर्सन की, थ्री फोर, दिख रही है थॉट सेपरेट सेपरेट, एक एक अच्छाई। अब उनकी कमज़ोरियाँ और गलतियाँ देखिए और फिर चेक करिएगा कौन सी स्पीड फास्टर है।
फ़र्क दिखाई दिया दोनों चीज़ों के अंदर? किस किस को फ़र्क दिखाई दिया? अच्छाई देखेंगे वो दिखेगी, अच्छाई, अच्छाई भी दिखती है, कमज़ोरियां भी दिखती हैं, लेकिन जब अच्छाई दिखती है तो नंबर ऑफ थॉट्स कम होती हैं, और जब कमज़ोरियां दिखती हैं तो नंबर ऑफ थॉट्स ज़्यादा होती हैं। It's a direct connection कि जब क्वालिटी नेगेटिव होगी नंबर ज़्यादा होगा, शोर ज़्यादा मचेगा, और जब क्वालिटी अच्छी होगी तो तीन चार थॉट्स बोलकर ही मन क्या हो जाएगा, चुप हो जाएगा। कभी भी किसी भी कॉन्वर्सेशन में चेक करिएगा, जब कोई पर चिंतन चल रहा है, पता है क्या हुआ, फिर उसने ऐसा किया, फिर ऐसा किया, फिर ऐसा किया, फिर ऐसा किया, फिर फिर ऐसा किया, वैसा, कितना लंबा चलता है। और किसी के लिए बोलना उसने आज ना अच्छा किया, उसने ये सेवा भी की, उधर भी गए, निस्वार्थ, अच्छा तीन चार लाइन में कॉन्वर्सेशन फिनिश्ड। तो अगर मेरे मन में थॉट्स ज़्यादा चल रही हैं तो इट इज़ नॉट अबाउट कितनी थॉट्स हैं उसको कम करना है, हमें थॉट्स को कम नहीं करना है, हमें थॉट्स की क्वालिटी को ठीक करना है। कम तो अपने आप हो जाएंगे, क्योंकि क्वालिटी को अगर ठीक नहीं की तो कम वैसे भी नहीं कर सकते। वो कोई बटन थोड़ी है जो उसको बोलेंगे कम सोचो, नहीं, सही सोचो, कम सोचो नहीं। सही सोचेंगे तो स्पीड कम ऑटोमेटिकली हो जाएगी। वो सही कैसे सोचते हैं हर परिस्थिति में? हमारी सोच बनाता कौन है? हमारी सोच बनाता कौन है? किस किस को लगता है हमारी थॉट्स हम खुद क्रिएट कर रहे हैं? हमेशा या कभी-कभी? हमारी थॉट्स हम क्रिएट करते हैं हमेशा। हाँ, तो समटाइम्स हम क्रिएट करते हैं, समटाइम्स सिचुएशंस क्रिएट करती हैं, समटाइम्स कुछ और भी एक्सपीरियंस, हाँ जी, ऑब्जर्वेशन, तो वो तो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। हमारी थॉट्स कौन क्रिएट करता है? यहाँ आसपास के लोग हमारी थॉट्स क्रिएट करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं
हंड्रेड परसेंट हम ही करते हैं। रिएक्शन टू एनी सिचुएशन कुछ भी हो हमारे अंदर ही
हमारी थॉट्स, क्योंकि चेंज तो तब करेंगे तब पता चले कि क्रिएट कौन करता है। यहाँ जो चल रहा है वो कौन क्रिएट करता है?
Our senses, हमारी senses है, whatever we are seeing,
Whatever we are seeing.
seeing, experiencing, all senses, all type of
किस किस को पिछले एक हफ्ते में गुस्सा आया? थॉट है ना वो भी तो। पहले तो यहाँ आता है ना, कभी कभी शब्दों में नहीं आता, व्यवहार में नहीं आता, सिर्फ मन में नाराज़गी है। तो वो जो गुस्से की थॉट I वो किसने क्रिएट की? खुद ने की या उनकी वजह से आई? एक बिलीफ सिस्टम है, जीवन चेंज होगा।
हमारी क्वालिटी अच्छी नहीं थी, हमारी सोच की क्वालिटी अच्छी नहीं थी।
हाँ जी, हाँ। तो जब हमने गुस्सा किया, चाहे मन में किया, चाहे शब्दों में किया, चाहे व्यवहार में किया, वो हमारी चॉइस थी या उनकी वजह से हुआ? ऊपर हमारी चॉइस थी या उनकी वजह से हुआ? उनकी कोई गलती नहीं, उन्होंने जो किया वो उनकी चॉइस थी, ऑफ कोर्स उन्होंने जो किया वो उनकी चॉइस थी। मैंने जो सोचा वो मेरी चॉइस थी। सोच लो चॉइस थी या नहीं थी। उन्होंने जो किया वो उनकी चॉइस थी, मैंने जो सोचा वो मेरी चॉइस थी नहीं थी? थी। हाँ जी, सिचुएशनल था मतलब, सिचुएशनल था मतलब,
सामने वाला है उसने बिहेव वैसा था इसलिए
एक मिनट एक मिनट, हाँ, सिचुएशनल था मतलब
सामने वाले का मन उसने आपसे
उसने आपसे कुछ गलत तरह से कहा या कुछ गलत किया तो फिर
रिएक्शनरी
हमारा रिएक्शन था, लेकिन वो रिएक्शन हमारी चॉइस थी, सिचुएशनल थी या पर्सनल थी? ये कैसे लगता है ना कितनी छोटी बात है, हम ये क्या डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन यही एक गलती चल रही है सारा दिन में, एक मिस्टेक। वो थॉट मेरी चॉइस थी, उस थॉट के लिए जिम्मेवार कौन था, मैं या वो या दोनों? उस थॉट के लिए कौन जिम्मेवार था, मैं, वो या दोनों?
हाँ हाँ, देखो लैंग्वेज कितनी अच्छी है। हम डिसाइड करते हैं हमें गुस्सा नहीं करना, लेकिन सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि गुस्सा हो जाता है, हम नहीं करते। सिर्फ ये एक वोकैबुलरी चेंज करनी है, क्योंकि इस एक वोकैबुलरी पे बहुत सारी और वोकैबुलरी पड़ी हुई है, जिसकी वजह से यहाँ पे हर रोज़ घाव लगते जा रहे हैं। हर बार जब मैंने एक अच्छी क्वालिटी की थॉट नहीं क्रिएट की, यहाँ एक घाव लग रहा है। और अगर हम सिर्फ इस एक जीवन काल को देख लें, हम जीवन काल क्या, आज एक दिन को भी देख लें, तो हमें अवेयरनेस भी नहीं है कि आज हमने सारा दिन में कितने घाव यहाँ लगाए हैं, क्योंकि हमने उस घाव को ही नॉर्मल बोला हुआ है, हमने उस घाव को नेचुरल बोला हुआ है। तो एक मिनट आंख बंद करिए, देखिए उन्होंने क्या किया था, उन्होंने क्या किया था, सही नहीं किया था, बहुत गलत किया था, बहुत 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 गलत किया था, लेकिन उन्होंने जो किया था वो उनकी चॉइस थी। फिर हमने जैसा सोचा, क्या वो हमारे कंट्रोल में था उस समय? एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट, क्या मेरे पास उस टाइम कोई और चॉइस भी थी या वो राइट चॉइस थी? क्योंकि जब मैंने वो वाला ऑप्शन चूज़ किया और क्रिएट किया, मेरे मन में बहुत शोर मचा है। उतनी देर में बात ख़त्म हो गई, लेकिन शोर उथल पुथल चलता रहा। अभी मेरा मन थोड़ा ठीक होने ही वाला था कि कोई और बात हो गई और फिर शोर मचा, और फिर वो ठीक होने ही वाला था तो कुछ और बात हो गई और फिर शोर मचा, और धीरे धीरे मेरा मन उसी वॉल्यूम पे चलना शुरू हो गया, क्योंकि हम एक परफेक्ट दुनिया में नहीं रह रहे जहाँ सब कुछ मेरे अनुसार हो। और इसीलिए मैंने इस मन के शोर को नॉर्मल कह दिया। और जब मैंने उस मन के शोर को नॉर्मल कह दिया, मैंने उसको साइलेंस करने का कोई पुरुषार्थ नहीं किया, तो दिन ब दिन वो शोर क्या होता गया, बढ़ता गया। इसलिए सबसे पहली चीज़, क्या वो मेरी चॉइस थी? उस दिन का गुस्सा क्या मेरी चॉइस थी? चॉइस थी। क्या मेरे पास कोई और चॉइस थी? और चॉइस थी? और अगर मैं दूसरी चॉइस करती, क्या वो मेरे लिए बेनिफिशियल होता?
तो आज से पहला होमवर्क, दूसरों की गलतियों की वजह से खुद को घाव नहीं देने। गलती उनकी, कमज़ोरी उनकी, समाधान हमें करना है, लेकिन दूसरों की गलतियों की वजह से खुद को घाव। हम कोई एक व्यक्ति के साथ नहीं जीते। ऑन एन एवरेज हमारी लाइफ में कितने लोग होंगे? ऑन एन एवरेज हमारी लाइफ में कितने लोग होंगे? घर में एंड फैमिली में इतने, और फिर काम के क्षेत्रों पर इतने, फिर रिश्तेदार संबंधी इतने, फिर पड़ोसी इतने, और फिर सिर्फ हम उनके बारे में थोड़ी सोचते हैं। अब तो पूरी दुनिया में क्या हो रहा है एक सेकंड में हमारे पास आ जाता है। तो इसलिए अगर आप देखो, जितनी ज़्यादा चीज़ें हमें पता चलने लग गई हैं, शोर ज़्यादा मचने लग गए, क्योंकि हर बार जब कोई चीज़ पता चली हमने कोई थॉट क्रिएट की उसके ऊपर, और चीज़ें परफेक्ट नहीं हो रही थी, हमने परफेक्ट थॉट्स नहीं क्रिएट की, और क्योंकि हमने परफेक्ट थॉट्स नहीं क्रिएट की, यहाँ का शोर बढ़ गया है। बीस साल पहले हमें ओवर थिंकिंग वर्ड ही नहीं पता था क्या होता है। There was no such word, ऐसा कोई शब्द नहीं था ओवर थिंकिंग। तो ये क्यों हुआ? पहले हमें सिर्फ कितना पता चलता था जो इतने दायरे में हो रहा था। अपने शहर में क्या हो रहा है वो भी तब पता चलेगा जब अगले दिन सुबह अखबार में आएगा। तो जब चीज़ें कम पता चल रही थी, मतलब स्टिम्युलस कम मिल रहा था, तो हर चीज़ पे रिएक्ट करना। अभी तो हर चीज़ पे रिएक्शन है। तो जितना हम उस चीज़ को, वो स्टिमुलस को रिएक्ट करते जाते हैं, करते जाते हैं, और क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ें परफेक्ट नहीं है, हमारा रिएक्शन भी परफेक्ट नहीं है, तो यहाँ का शोर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। अब दो ऑप्शन है, या तो चीज़ें सुनना बंद कर दें, वो हो नहीं सकता, आती रहेंगी सामने। लेकिन अब हमने जैसे ही वो चीज़ पता चली, मुझे अपनी जो चॉइस यूज़ करनी है कि उस चीज़ के बारे में मुझे कैसी थॉट क्रिएट करनी है। क्या ये हो सकता है कि किसी ने कुछ गलत व्यवहार किया है और हमने उससे आराम से प्यार से बात की, उसके बाद क्या ये हो सकता है? क्या ये हो सकता है? हो सकता है? ये चॉइस है ना हमारी, क्योंकि चॉइस तो हमारी है। अब हम ये कहते हैं इमीडिएटली, उसने गलत किया तो मैं क्यों प्यार से बात करूं? उसका आंसर कर दीजिए, क्यों करूं? क्योंकि मुझे कितने नंबर चाहिए? टेन ऑन टेन। क्यों नंबर टेन ऑन टेन चाहिए? सहन शक्ति आ जाएगी, स्थिरता आ जाएगी, शांति आ जाएगी, खुशी आ जाएगी, इंट्यूशन आ जाएगी, और जब ये आ जाएगा शरीर हेल्दी हो जाएगा। और जब ये दोनों हेल्दी हो जाएंगे रिश्ते और मजबूत हो जाएंगे, और जब ये तीनों हो जाएंगे तो काम पर परफॉर्मेंस और अच्छी हो जाएगी, ये चारों हो जाएंगे पर्यावरण और अच्छा हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, क्योंकि संकल्प से सृष्टि बनती है।
संकल्प से सृष्टि बनती है और संकल्पों की क्वालिटी जब डाउन हो गई तो सृष्टि की क्वालिटी डाउन हो गई। हमने सोचा कि सृष्टि की क्वालिटी डाउन हो गई इसलिए संकल्पों की क्वालिटी डाउन हुई। सृष्टि से संकल्प नहीं बनता, सृष्टि से संकल्प नहीं बनता, संकल्प से सृष्टि बनती है। हमारी सोच से शरीर बनता है या शरीर से सोच बनती है? तो सृष्टि मतलब ये शरीर, फिर मेरे रिश्ते, मेरा परिवार, फिर मेरा काम, फिर मेरा वातावरण, ये मेरी दुनिया है। मेरी दुनिया कहाँ से बन रही है? यहाँ से बन रही है। और मैंने दूसरों की गलती की वजह से गलत सोच के अपनी सृष्टि बदल दी। तो इज़ इट वर्थ इट? है वर्थ? नहीं। तो आज से पक्का करते हैं, one step one homework at a time. दूसरों की गलतियों के लिए अपने भाग्य को, दूसरों की गलतियों के लिए अपने भाग्य को, कोई भी हमारे अनुसार परफेक्ट नहीं हो सकता है। अगर आप देखें, हम सेम लोगों को डांट रहे हैं और फिर हम ये भी कहते हैं इतना समझाया तो भी समझ नहीं आता। खुद को ही कह लें इतना समझाया तो भी समझ में नहीं आता कि क्यों ये वाला मेथड यूज़ करते हो रोज़। उनको तो नहीं समझ में आ रहा, ठीक है, लेकिन मुझे तो समझ में आ जाए ना। वो जो गलती कर रहे हैं वो किसी काम में ही गलती कर रहे होंगे, मैं जो गलती कर रहा हूँ वो तो मेरे मन और शरीर के साथ गलत कर रहा हूँ। तो आज से हम कर सकते हैं first step change, right thinking. Quality पे चेक करना है, क्वांटिटी पे वर्क नहीं करना है। किसी ने कुछ ऐसा किया, अगर मैंने उस पे दस थॉट चलाई, क्यों किया, क्या किया, ऐसे नहीं करना चाहिए था, ऐसे करना चाहिए था, ऐसे करो, कितना सम, इतना शोर। और यही अगर मैंने कहा आपको ऐसा नहीं, आपको ऐसा करना है और फुल स्टॉप लगाया, तो मेरा यहाँ कितना साइलेंस हो जाएगा। लेकिन हम कहते हैं लेकिन उन्होंने किया ऐसे, हाँ उन्होंने तो ऐसा किया, लेकिन मुझे क्या करना है, मेरा दोनों में से किस पर कंट्रोल है, उन पर या अपने पर? हम परफेक्ट दुनिया बना सकते हैं या हम परफेक्ट माइंड बना सकते हैं, कौन सा इजी है? ट्राई तो सारा दिन ऑपोजिट कर रहे हैं, और ट्राई हम इसलिए ऑपोजिट कर रहे हैं, हमें लगता है जब परफेक्ट दुनिया होगी तो मेरा माइंड परफेक्ट हैप्पी होगा। तो हम इक्वेशन को क्या कर रहे हैं, ऑपोजिट लेके जा रहे हैं कि जब यहाँ सब ठीक होगा तो यहाँ ठीक होगा, अदर वे राउंड, जब यहाँ ठीक होगा तो यहाँ सब ठीक होगा। तो फर्स्ट स्टेप, जैसे ही कोई बात आती है तो उस पर कितना सोचना है वो नहीं चेक करना, उस पर कैसा सोचना है वो चेकिंग करना। और अगर आपका मन गलत सोच भी रहा है, जो उस टाइम गलत लग नहीं रहा होता, लग रहा होता है कि ये बहुत जायज़ है ऐसा सोचना, बहुत सही सोचना है, लेकिन जब आपको लगे कि फास्ट स्पीड पे कुछ चल रहा है, रुक कर दस सेकंड निकालिए इसको चुप कराने के लिए। निकाल सकते हैं दस सेकंड इसको चुप कराने के लिए? जैसे आप सुबह उठे, आपको जल्दी जल्दी काम करते बाहर जाना है और आपका छोटा सा बच्चा है, उसने कोई गलती की है और आप उसको रुक कर वहाँ सिखाते हैं, ऐसे नहीं करना, ऐसे करना है। एक्चुअली उस टाइम आपके पास टाइम नहीं है उसको सिखाने के लिए, आपको अपने काम पर जाना है, लेकिन आपको पता है अगर आपने आज उस बच्चे को नहीं सिखाया तो धीरे धीरे उसकी आदत क्या हो जाएगी। तो आप वो ट्वेंटी सेकेंड निकालते हैं रुक कर उसको चेक करके उसको चेंज करने के लिए। और जब आपने वो ट्वेंटी सेकेंड्स बार बार निकाले, उसकी आदत फॉरएवर क्या हो जाएगी, चेंज। और अगर उस दिन आपने सोचा नहीं मेरे पास टाइम नहीं अभी इसको समझाने के लिए, आप चले गए। अगले दिन फिर आपने सोचा मेरे पास टाइम नहीं है इसको समझाने के लिए, आप चले गए। धीरे धीरे आपको पता ही नहीं चलेगा वो उस बच्चे की क्या बन जाएगी आदत। और फिर दुनिया कहेगी माँ बाप ने कुछ सिखाया नहीं, और फिर दुनिया कहेगी माँ बाप को फुर्सत ही कहाँ थी, वो अपने ही काम में बिजी थे, बच्चों की तरफ ध्यान नहीं दिया। तो ट्वेंटी सेकेंड निकालना चाहिए या नहीं निकालना चाहिए? निकालना चाहिए। अब अपनी चेकिंग करें। जब शोर मचता है किसी टॉपिक पर अपने माइंड के अंदर, तो सिर्फ टेन सेकेंड्स निकालिए, और ये आज से हमें करना है। अगर नहीं किया तो आज जितना शोर मच रहा है, अगले साल तक ये शोर क्या होगा, अगले साल तक ये शोर बढ़ जाएगा। उस स्थिति पर न पहुंचे जहां अपने आप के साथ रहना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हमारा माइंड एक हैप्पी कॉन्वर्सेशन नहीं क्रिएट करता। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, नेगेटिव ज़्यादा बोलते हैं, बोलते हैं ना, कहते हैं इनसे नहीं मिलना, इनसे मिलो ना तो सिर्फ नेगेटिव ही बोलते रहते हैं, इनसे बस इतना सा पूछ लो क्या हाल है तो शुरू हो जाएंगे अपनी प्रॉब्लम सुनाने के लिए, मैंने नहीं पूछना चाहना। कई बार तो बोलते हैं हमने पूछना ही नहीं इसको क्या हाल है, क्योंकि अगर मैंने पूछा ना इसको अभी इसका क्या हाल है तो ये अपनी सारी प्रॉब्लम सुनाएंगे मुझे खड़े होकर। तो हमें ऐसे लोगों की बातें सुनना अच्छा नहीं लगता, लेकिन जब हमारा मन ही वैसी बातें कर रहा है तो फिर क्या करेंगे, उससे दूर तो नहीं जा सकते ना कहीं पे। तो इसलिए एक ही है जिसके साथ हमने सारा जीवन रहना है, और ये ऐसा है कि जब मैं आत्मा शरीर छोड़ूंगी ये मेरे साथ चलेगा।
ये सिर्फ इस जीवन का साथी नहीं है, ये सिर्फ इस जीवन का साथी नहीं है, ये मेरे साथ ही चलने वाला है। तो इसके लिए थोड़ा सा टाइम निकाल कर इसको सिखाना कि राइट क्या है, रॉन्ग क्या है, ये एक इन्वेस्टमेंट है। और अगर ये इन्वेस्टमेंट नहीं की तो ये माइंड हमारे कंट्रोल से क्या होता जाएगा, बाहर। कंट्रोल से बाहर मतलब हम इसको बोलेंगे ऐसा नहीं करना है, वो फिर भी नहीं रुक पाएगा। और इस समय हम क्या कर रहे हैं, अपने मन के शोर को दबाने के लिए हम अपने मन को दूसरी चीज़ों में डिस्ट्रैक्ट करने लग गए हैं। दो मिनट खाली मिला तो फ़ोन उठा लेंगे, घर पहुंचेंगे तो टीवी ऑन कर देंगे। ये हम अपने माइंड को एक्चुअली क्या कर रहे हैं, हम अपने माइंड को क्या कर रहे हैं, हम किसी ना किसी चीज़ में डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। जैसे ही कोई खाली होकर बैठता है बिना कोई चीज़ आसपास के, तो यहाँ पे बहुत सारी बातें आने लगती हैं। वो वो सारी बातें हैं जिनको हमने एड्रेस ही नहीं किया, उनको दबा के रखा हुआ था। तो आज से फर्स्ट स्टेप, जैसे ही मन कहना शुरू करे ये ऐसा क्यों, वैसा क्यों, ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया, ये क्यों किया, उसको बोलो टेन सेकेंड्स पॉज। और टेन सेकेंड्स एक पेपर पेन लें शुरू में, थोड़े दिन के बाद पेपर पेन की ज़रूरत, या पेपर पेन क्या फ़ोन भी ले सकते हैं, थोड़े दिन के बाद उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इमीडिएटली अपने आप हो जाएगा। सिर्फ पॉज करके चेक करें कि इसी सिचुएशन में मेरी बेस्ट थॉट क्या हो सकती है। ये मेरी नॉर्मल एवरेज थॉट है, इसी सिचुएशन में बेस्ट थॉट मेरी क्या हो सकती है जो मेरी शक्ति को क्या करेगी, जो बढ़ मेरी शक्ति को बढ़ाएगी। अगर आपने उस समय किसी और को राय देनी हो जो आपकी तरह सोच रहा है, तो आप उसको क्या राय देंगे? वो राय हम अपने आप को दे सकते हैं। दे सकते हैं या नहीं दे सकते? दे सकते हैं, नहीं दे सकते? ये दस दस सेकंड अगर निकाले तो कुछ ही दिनों में ये आपका बेस्ट फ्रेंड बन जाएगा। कुछ ही दिनों में ये वो बन जाएगा जो आपका हर कहना मानेगा। कुछ ही दिनों में वो बन जाएगा जो इसके साथ रहना आपको सबसे अच्छा लगेगा। आज हम अपने आप के साथ अकेले नहीं रह पाते क्योंकि हमारी अपनी कंपनी में नेगेटिविटी है। तो इसलिए सिचुएशन कितनी भी मुश्किल हो, सिचुएशन कितनी भी गलत हो, सामने वाला कितना भी गलत हो, मेरी सोच उनकी गलती पर डिपेंडेंट नहीं है। मेरी सोच किस पर डिपेंडेंट है? मेरी सोच किस पर डिपेंडेंट है? मेरी थॉट्स किस पर डिपेंडेंट है? क्या हम किसी की गलती के लिए भी अच्छी थॉट क्रिएट कर सकते हैं?
इसको एक वाइट पेपर बनाइए इधर अभी यहाँ पर, ठीक है? विजुअलाइज करिए, यहाँ एक वाइट पेपर है, ठीक है, और आपके पास एक पेन है, दिख गया? यहाँ एक वाइट पेपर है या एक वाइट बोर्ड है और आपके पास एक पेन है। आज आप सारा दिन में दस लोगों को मिलते हैं या दस लोगों के साथ काम करते हैं और दसों लोग एक एक गलती करते हैं, दिख रहा है? और हर एक की गलती देखकर आप यहाँ क्या-क्या स्क्रिबल करते हैं, तो रात तक ये वाइट पेपर क्या हो जाएगा? ये वाइट पेपर क्या हो जाएगा? और इसमें से मेजॉरिटी जो स्क्रिबल है वो अपने बारे में नहीं है, वो किसके बारे में है? आप देख सकते हैं कि हमारे जो मेजॉरिटी घाव हैं वो किसकी वजह से हैं? किसकी वजह से हैं? वो दूसरों की गलतियों की वजह से हम जो स्क्रिबल कर रहे हैं उसके घाव हैं। और जब से हमारे पास ये सब टेक्नोलॉजी आई, यहाँ जो स्क्रिबल है वो सिर्फ अपने दायरे के दस लोगों के बारे में नहीं है। आपको पता है आज की आपने सुबह सुबह अखबार पढ़ी, उसने क्या किया, चलो पाँच मिनट उसके ऊपर कॉन्वर्सेशन, ऐसे कौन करता है, ऐसे भी करता है, ऐसे नहीं करना चाहिए था। सिर्फ देखते रहना वो वाइट पेपर क्या होता जा रहा है, वो वाइट पेपर क्या होता जा रहा है। और ये सारा कुछ स्क्रिबल करके फिर हम कहते हैं शांति नहीं है, खुशी नहीं है, शक्ति नहीं है, स्क्रिबल किया है। और कई बार तो इतना स्क्रिबल हो जाता है कि वाइट दिखाई भी नहीं देता। अब इसको रोज़ लेके चले, ऐसा ये वाइट पेपर है, पेन है, सामने वाले ने गलती की, मैंने उसके बारे में यहाँ कुछ लिखना है, मेरे पास चॉइस है क्या लिखना है, क्योंकि यहाँ जो लिखेगा वो मैं लिखूंगी, वो आकर नहीं यहाँ लिखने वाले मेरे वाइट पेपर के ऊपर। उनकी गलती बहुत बड़ी थी, लेकिन उस गलती के बारे में मैंने यहाँ क्या लिखना है और कितना लिखना है। एक लाइन लिखनी है, दस लाइनें लिखनी है, दस पन्ने लिखने हैं। वो चॉइस किसकी है? मेरी है। उसके बाद वो चले जाएंगे, लेकिन ये पन्ने मेरे साथ रहेंगे। ये रात को जब मैं सोने जाऊंगी तब भी ये शोर मचाएंगे जो मैंने आज दिन में उनके बारे में लिखा था। आपको लगता है कि किसी और की गलतियों की वजह से अपने साथ इतना गलत करना चाहिए? हमें करना चाहिए नहीं? तो यहाँ पे लिखने का तरीका चेंज कर लेते हैं। कोई गलत करे तो हम उनके लिए अच्छा सोच सकते हैं, कोई गलत करे तो हम उनके लिए अच्छा सोच सकते हैं? आपको पता है हमारे पास पुराने पन्ने कितने पड़े हुए हैं? आपको तो ये भी नहीं पता आपके पास पिछले जन्मों के पन्ने कितने पड़े हुए हैं, क्योंकि ये आत्मा पर हो रही रिकॉर्डिंग है और आत्मा एक सेकंड में शरीर छोड़ती है। वो लोग साथ नहीं जाते हैं, ये भी हमेशा याद रखना है। चाहे वो आपका क्लोजेस्ट दायरा है, वो हमारे साथ तो नहीं जाने वाला है ना, वो साथ जाएंगे ना उनकी गलती साथ जाएगी। सिर्फ क्या साथ जाएगा? जो मैंने उस टाइम यहाँ स्क्रिबल किया। और एक सेकंड में मैं आत्मा शरीर छोड़ूंगी, अपने कर्म और संस्कार लेकर साथ जाऊंगी, फिर नए कॉस्ट्यूम में जीवन शुरू होगा। स्क्रिबल करने की आदत पड़ी हुई होगी तो छोटा बच्चा भी स्क्रिबल ज़्यादा करता है आजकल। हम कहते बच्चे बड़े हाइपर हो गए आजकल। वो बच्चे नहीं है ना, वो कौन है? वो कौन है? हम में से कौन ओवर थिंकिंग क्रिएट करता है अगर, और फिर मैंने ये शरीर छोड़ा और नया शरीर लिया, तो शरीर बच्चे का है, मन कौन सा है? मन वही ओवर थिंकिंग वाला माइंड है। तो वो ओवर थिंकिंग वाला माइंड एक छोटे शरीर के अंदर हाइपर एक्टिविटी के रूप में दिखाई देता है। आज मैं फ्लाइट में थी, इतना सा बच्चा था, पता नहीं हर चीज़ पे उसके एक बहुत राय थी। तो उसकी मम्मी बोलती है ये बहुत ओपिनिएटेड है, इसका हर चीज़ के बारे में एक ओपिनियन होता है। तो सब लोग देख रहे थे इतना सा बच्चा, इसका हर बात में एक ओपिनियन है। होगा ही ना, छः साल पहले वो कौन था? छः साल पहले वो कौन था? वो यहाँ बैठा था ऐसे हर चीज़ पे अपना ओपिनियन, हर चीज़ पे अपना कमेंट, सोशल मीडिया पे हर चीज़ पे अपना ओपिनियन। आत्मा ने शरीर छोड़ा, छोटा सा शरीर मिला, लोगों ने कहा इसका हर चीज़ पे ओपिनियन है। वो उतना ही फास्ट सोचता है जितना हम इस शरीर में सोचते थे। ये एक ही चीज़ है जो साथ जाएगी, वो नहीं जाएंगे साथ में, उनकी गलती नहीं जाएगी साथ में। लेकिन उनके बारे में मैंने क्या लिखा, फिर मैंने उसको लिखने के बाद इरेज भी नहीं किया, तो वो मेरे साथ जाने वाला है। तो सिर्फ ध्यान रखना है कि जब भी कोई बात आ रही है, मैं उस बात के बारे में कैसा लिख रहा हूँ। और जो हम लिखते हैं वो उस बात पर डिपेंडेंट नहीं होता, वो किस पर डिपेंडेंट होता है? जैसे कोई बात आई, किसी ने लिखा कितनी बड़ी बात है, और किसी ने लिखा किसी ने लिखा छोटी सी बात है, अब दोनों के लिखने के बाद चेंजेस हो जाएंगे। जिसने लिखा बहुत बड़ी बात है वो एक लाइन पे नहीं रुक पाएगा, वो उसके बाद कितने लाइनें लिखेगा उसके बाद, अब क्या होगा, आगे क्या होगा, ठीक नहीं हुआ तो कैसा होगा, बार बार मेरे साथ ही ऐसी बातें क्यों आती हैं, कुछ ठीक ही नहीं चलता, ठीक होने ही लगता है तो फिर उसका तो पन्ना बहुत जल्दी भर जाएगा। और सामने वाले ने लिखा छोटी सी बात है, ये तो क्रॉस हो जाएगी, उसके पास ज़्यादा कोई लिख लाइनें हैं नहीं उसके बाद लिखने के लिए। और किसी ने ये भी सोचा कि इस बात में ज़रूर मेरा कोई कल्याण है, ऐसा भी सोच सकते हैं या नहीं सोच सकते हैं? सोच सकते हैं। जब भी कोई बात आए, जब भी सामने वाला कुछ करे, जो हम फर्स्ट लाइन लिखते हैं ना, उस पर आगे की लाइनें डिपेंडेंट हो जाती हैं। टाइटल ऑफ द टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ही कोई बात आए सामने से, अगर आपने कहा बहुत बड़ी बात है तो उसके बाद शोर वैसे ही मचना शुरू हो जाएगा अंदर। और अगर आपने कहा छोटी सी बात है तो कम शोर मचेगा। और अगर आपने कहा ये मेरे अच्छे के लिए आई है बात, क्या हम बोल सकते हैं कि इस हर बात के अंदर के ये मेरे अच्छे के लिए आई है? क्या हम बोल सकते हैं ऐसा? एक बार बोल के देखिए, ये मेरे कल्याण के लिए आई है बात। बोलिए एक बार, इसमें मेरा कल्याण है। सिर्फ अच्छा नहीं है, इसमें मेरा कल्याण है। बोलिए, इसमें मेरा कल्याण है। अब आंख बंद कीजिए, अपने जीवन की कोई भी बात लेकर आइए इस टाइम जो आपको सही नहीं लगती, और वो सच में इस टाइम सही नहीं है। सब लोग कह रहे हैं जो हो रहा है वो सही नहीं है, लेकिन अब आप उस बात को देखिए और अपने वाइट पेपर पे लिखिए, इसमें मेरे लिए कल्याण है, ये बात मेरे बेनिफिट के लिए आई है। ये तूफान तूफान नहीं है, ये तूफान एक तोहफा है जो मुझे आगे बढ़ाने के लिए आया है। इसमें मेरे लिए कल्याण है, फुल स्टॉप। ओके, लिख सकते हैं ऐसा कि इसमें मेरे लिए कल्याण है? कौन कौन रेडी है कल से लिखने के लिए? बस इतना लिखना, अभी बाद में देखेंगे उसका बेनिफिट होता है कि नहीं, वो तो आपको खुद एक्सपीरियंस होगा कि उसका कितना बेनिफिट होगा। इसमें मेरे लिए कल्याण है। जैसे ही हमने ये कहा इसमें मेरे लिए कल्याण है, तो फर्स्ट कल्याण कौन सा होना शुरू हो गया? फर्स्ट कल्याण कौन सा होना शुरू हो गया? यहाँ का शोर फुल स्टॉप। सिर्फ शोर फुल स्टॉप नहीं, आत्मा की शक्ति क्या हो गई? बढ़ गई, बिकॉज आत्मा हैप्पी है, इसमें मेरे लिए कल्याण है। जब ऐसी वाइब्रेशन क्रिएट की और ये वाइब्रेशन हमने परिस्थिति को रेडिएट की, तो परिस्थिति परिस्थिति, जैसे सागर में लहरें आती हैं ना, तो वो लहरें कोई तूफान नहीं है, वो लहरें ही हमारी नाव को क्या करती हैं। लेकिन कोई उस लहर को से डर जाता है और कोई उस लहर को क्या करता है, इंजॉय करता है, डिपेंडिंग ऑन हम उसको कैसे परसीव करते हैं। जैसे बच्चे को बोलना सिखाते हैं, आज अपने आप को ये एक लाइन बोलना सिखा दीजिए और इसको एक मंत्र की तरह पकड़ के रखिए। जैसे ही कोई बात आई आप कहिए इसमें मेरे लिए कल्याण है। कह सकते हैं ना, कुछ भी नहीं दिख रहा होगा ना कल्याण तो भी कहना। शुरू शुरू में सिर्फ कहना, धीरे धीरे कहने का अनुभव होगा और थोड़े दिन के बाद तो हंड्रेड परसेंट पक्का हो जाएगा कि हर चीज़ में मेरे लिए कल्याण ही कल्याण है। क्योंकि कल्याण और अकल्याण बात नहीं डिसाइड करती, कल्याण और अकल्याण मेरा माइंड डिसाइड करता है। और अगर बाहर कुछ भी कल्याण नहीं दिखाई दे तो एक कल्याण तो है कि यहाँ की शक्ति को क्या कर दिया। अगर किसी के जीवन में कोई बात आती है, लेट्स से किसी के काम में कोई बात आई, किसी के बिजनेस में उतार चढ़ाव आया, कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, किसी की आज नौकरी चली गई, कुछ भी अच्छा नहीं हुआ, लेकिन जब उसके बारे में बहुत नेगेटिव सोचा तो फिर एक नुकसान एक नहीं रहता, राइट? एक नुकसान एक नहीं रहता, दूसरा नुकसान कहाँ होने लगता है? यहाँ होने लगता है। फिर जब यहाँ होता है तो वो यहाँ नहीं रहता, तीसरा नुकसान कहाँ होने लगता है? यहाँ होने लगता है। कहते मेरी नौकरी गई ना तो इतनी टेंशन हो गई, अब मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ गया। नौकरी गई थी, उसका ब्लड प्रेशर से कोई कनेक्शन नहीं था, लेकिन वो अगला नुकसान किसने क्रिएट किया? वो अगला नुकसान किसने क्रिएट किया? मैंने क्रिएट किया। और जब मैं इरिटेबल इरिटेबल होती गई तो मेरे रिश्तों में गांठें आने लगी, क्योंकि मैंने सोचा मेरी टेंशन है तो रिश्तों में प्रॉब्लम तो आएगी। क्यों आएगी? प्रॉब्लम तो सिर्फ काम पर थी, बाकी सारी प्रॉब्लम्स किसने क्रिएट की? मैंने क्रिएट की। तो जब हमने कहा इसमें भी कल्याण है और फुल स्टॉप लगाया तो उसमें कल्याण है ही है। तो आज से लाइन पक्की, हर लाइन में कौन सी बात कहनी है? इसमें बोलिए एक बार, इसमें पक्का पक्का बोल लेंगे उस टाइम। और ये बड़ी बड़ी बातों में नहीं, छोटी छोटी बातों में, इसमें भी मेरे लिए कल्याण है, इसमें भी मेरे लिए कल्याण है। माइंड जब सही सोचेगा, अच्छा सोचेगा, कम सोचेगा, और जब कम सोचेगा शक्ति क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। जब शक्ति बढ़ जाएगी समस्या का समाधान कर सकेंगे, बात का सामना कर सकेंगे। अगर नहीं करेंगे तो छोटी बातों में भी इतना सोचते हैं कि बात हम पर हावी हो जाती है। अब अगर कोई व्यक्ति गलत करता है, परिस्थिति मुश्किल आई तो हमारी लाइन फिक्स्ड है, इसमें कल्याण है। व्यक्ति कुछ गलत करता है, उसके लिए क्या थॉट क्रिएट करें?
ऐसी कोई एक थॉट बताओ जिसके बाद फुल स्टॉप हो जाएगा, स्क्रिबल नहीं करना ज़्यादा। हम्म, अच्छा, इसमें इसका कल्याण है, वेरी गुड। मेरा क्या है ये बताइए। एक थॉट दीजिए अच्छी हाई वाइब्रेशन थॉट। हमें अपने सोच की क्वालिटी चेंज करनी है। क्वालिटी मतलब इसको हमें क्या करना है, ऊंचा उठाना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई आपसे पूछे कल सुबह क्या हाल है, आप क्या जवाब देते हैं? उसमें भी हाई वाइब्रेशन हो सकता है। हर शब्द को हाई वाइब्रेशन थॉट पे लेके जाना है। कोई पूछे क्या हाल है तो क्या जवाब देंगे? बहुत बढ़िया। अच्छा, और कोई बहुत बढ़िया से भी ऊपर कोई आंसर? क्योंकि ये आंसर भी फिक्स्ड होना चाहिए। कोई अगर पूछे कि क्या हाल है, how are you, तो हाई वाइब्रेशनल आंसर देना है। इतना हाई वाइब्रेशन हो जो अपनी एनर्जी भी ऊपर उठ जाए, सुनने वाले की भी एनर्जी ऊपर उठ जाए। बताइए क्या हाल है? सबका आशीर्वाद है, वेरी गुड। अच्छा, प्रभु का आशीर्वाद है, बहुत बढ़िया। और
आनंद ही आनंद है।
हाँ जी,
आनंद ही आनंद है।
आनंद ही आनंद है, वेरी गुड। और एक्सेलेंट, वेरी गुड। और मस्त है, हाँ, top of the world, very good. और ऑल इज फाइन। अगर हमारे जीवन में कुछ भी फाइन ना चल रहा हो ना, और फिर भी अगर हम इन शब्दों का उच्चारण करें तो फाइन होने लग जाएगा, क्योंकि संकल्प से सृष्टि बनती है। पहले हमें मन नहीं कर रहा होगा बोलने का, लेकिन हम फिर भी बोलेंगे। बोलते बोलते हमारी एनर्जी क्या होने लगेगी? शिफ्ट होने लगेगी। और जैसे बोलते बोलते हमारी एनर्जी शिफ्ट होने लगेगी, मन की शक्ति क्या होने लगेगी? बढ़ने लगेगी। मन की शक्ति बढ़ेगी, समस्या का समाधान करेंगे। और कोई ऐसी समस्या आई जिसका कोई समाधान नहीं है, तो कम से कम इसको तो संभालेंगे। लेकिन अगर हमने कहा क्या करूँ, क्या कहें, क्या चल रहा है, भाई पूछो ही मत, कोविड में तो क्या क्या हुआ आपको तो पता ही है, बस सामने वाला भी सोचता है गलती किया, पूछना नहीं चाहिए था मुझे इनको कि क्या हाल है। So we have to reflect यहाँ का हाल, यहाँ दुनिया में क्या चल रहा है वो उनको भी पता है। उन्होंने आपको पूछा है how are you, ये नहीं पूछा what is happening in your life, वो नहीं पूछा है। और शब्द ऐसे होने चाहिए जिससे सिर्फ हमारी एनर्जी नहीं बढ़े, दूसरा भी अगर थोड़ा डाउन है उसकी भी एनर्जी क्या हो जाए, बढ़ जाए। शुरू शुरू में वो सिर्फ शब्द होंगे, हो सकता है I am not feeling perfect and and I am saying everything is perfect. तो हाई वाइब्रेशनल थॉट मतलब शुरू शुरू में झूठ बोलना।
यस, लेकिन हम झूठ इसलिए बोलने वाले हैं क्योंकि हमें पता है हमारे संकल्पों से सृष्टि बनती है, क्योंकि हमें पता है हमारे संकल्पों से भाग्य बनता है। बात जो है वो है, लेकिन अगर मेरी उसके बारे में सोच छोटी हुई तो मेरी शक्ति क्या होती जाएगी? कम। और उसी बात के बारे में अगर मेरी सोच ऊंची हुई तो मेरी शक्ति क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हर सिचुएशन में अपनी शक्ति को संभालना है, बाकी सब ठीक हो जाएगा। लेकिन यही डाउन हो गया तो बाकी सबको कैसे संभालेंगे? तो चाहे कुछ भी हो जाए, कैसे हैं आप, कैसे हैं आप? लेकिन ऐसे नहीं बहुत बढ़िया बोल के फिर अगली लाइन में बाकी गाने सुनाने, ना ना ना, एक बार बहुत बढ़िया बोल दिया तो फुल स्टॉप, उसके बाद right thought, high vibration thought, कम थिंकिंग, और कम थिंकिंग तो कम शब्द भी। आप देखो जितना हमारा माइंड ज़्यादा सोचता है फिर हम बोलते भी ज़्यादा है हर चीज़ के बारे में, उसमें भी हमारी एनर्जी क्या होती है? अपने शब्दों की क्वालिटी को चेक करना है, क्योंकि हमारे शब्द भी घाव लगा रहे हैं। तो अपने बारे में पूछा तो हमने कहना है एवरीथिंग इज़ परफेक्ट। अब किसी ने आपको किसी और के बारे में पूछा, उनके बारे में क्या बोलेंगे? अब अपने बारे में तो अच्छा अच्छा बोल दिया, अब किसी और के बारे में आपको पता है आज उन्होंने क्या किया, अब क्या जवाब दीजिए? High vibration. ये एक भाषा है, ये एक भाषा है, और ये भाषा ही डिसाइड करेगी कि मेरे जीवन में कितनी खुशी, कितना सुख, कितना स्वास्थ्य और कितनी समृद्धि आएगी। ये भाषा डिसाइड करेगी। किसी और के बारे में कोई आपसे पूछे तो क्या बोलेंगे? अगर किसी ने आपके साथ बहुत गलत किया है, अब उसके बारे में बोलिए। सामने वाला आएगा और कहेगा उन्होंने आपके साथ ऐसा कर दिया, वो ऐसे कैसे कर सकते थे आपके साथ, तो वो आएंगे अपना स्क्रिबल बोर्ड लेके, क्योंकि उनके पास स्क्रिबल भरा हुआ है, तो वो स्क्रिबल लेकर आएंगे। अब आपकी चॉइस है कि उनका स्क्रिबल सुनने के बाद आपको अपने स्क्रिबल्ड बोर्ड पे और स्क्रिबल करना है, या आपको कुछ ऐसा बोलना है जिससे सिर्फ आपका बोर्ड साफ ना हो जाए, उनका भी बोर्ड बोलना बंद करे।
जो हम सोचते हैं एंड बोलते हैं वो उस पर डिपेंडेंट नहीं होता कि वो क्या कर रहे हैं, वो उस पर डिपेंडेंट होता है हम कौन हैं। हम जो सोचते हैं और बोलते हैं वो हमारे संस्कारों को दर्शाता है, उनके व्यवहार को नहीं। लोग हमारे बारे में क्या बोलते हैं वो हमें नहीं, वो उनके संस्कारों को दर्शाता है। लेकिन लोगों ने जो गलती की उसको देख देख कर हम खुद की गलती करते जाएं तो हम किसके साथ धोखा कर रहे हैं? हम किसके साथ धोखा कर रहे हैं? हम अपने साथ धोखा कर रहे हैं। तो हर सिचुएशन में और हर व्यक्ति के लिए मुझे हाई वाइब्रेशन थॉट क्रिएट करनी है, और हाई वाइब्रेशन थॉट को दुआ कहते हैं, हाई वाइब्रेशन थॉट को आशीर्वाद कहते हैं, ब्लेसिंग्स कहते हैं। और दुआएं तो असंभव को भी, दुआएं तो असंभव को भी क्या करती हैं? संभव कर देती हैं। तो सामने वाले ने अगर कुछ गलत भी किया है और हमारी सोच ही उसके लिए दुआ हो, तो क्या दुआ उसको चेंज कर सकती है? क्या दुआ उसको चेंज कर सकती है? और अगर दुआ उसको चेंज कर सकती है तो दुआ क्योंकि एक हाई वाइब्रेशन थॉट है, तो सामने वाले को भी कौन सी डायरेक्शन में लेकर जाएगी? ऊपर लेकर जाएगी। लेकिन अगर सामने वाले ने गलती की है और हम नेगेटिव सोच रहे हैं, नेगेटिव मतलब जो करा वही सोच रहे हैं, क्यों किया, कैसे किया, ऐसे किया, वैसे किया, तो ये हमें कहाँ लेकर जा रहा है? ये हमें कहाँ लेकर जा रहा है? और जो थॉट हमें यहाँ लेकर जा रही है वो उनको कहाँ लेकर जा रही है? लेफ्ट हैंड पे उनको रखिए। चूज़ करिए अपने लाइफ में कोई भी एक पर्सन जो कुछ ऐसा कर रहा है जो आपको सही नहीं लगता, अपने क्लोज दायरे में चूज़ करिएगा। आप उनके लिए बहुत केयर करते हैं, आप चाहते हैं उनकी लाइफ में सब परफेक्ट हो, वो आपके बच्चे हो सकते हैं, लेकिन इस समय वो कुछ ऐसा कर रहे हैं जो आपको लगता है कि सही नहीं है, उनको लेफ़्ट हैंड पे रखिए। वो जो कर रहे हैं उसको लेफ़्ट हैंड पर रखिए और उसको एक वाइब्रेशन दीजिए कि आपको क्या लगता है टेन से हंड्रेड पर आप उसको कितनी वैल्यू पर रखते हैं उनकी चीज़ को। हो सकता है वो बात बहुत गलत हो तो वो टेन पर ही हो, हो सकता है वो गलत है आप उसको फिफ्टी पर रखिए। अब आप राइट हैंड पर अपने मन को रखिए और अब आप इस एनर्जी का कनेक्शन देखिएगा। जैसे ही यहाँ से आपने उनके लिए दुआ क्रिएट करनी शुरू की, वो जो कर रहे हैं वो गलत है, वो जो कर रहे हैं उनका नुकसान भी हो रहा है इस टाइम, इसीलिए तो वो फिफ्टी तक पहुंच गए। लेकिन आपने उनके लिए अच्छा सोचना शुरू किया और आपकी वाइब्रेशन किस तरफ गई?
किस तरफ गई? ऊपर गई। और जो कि आपकी वाइब्रेशन ऊपर गई तो उनकी वाइब्रेशन कहाँ गई? उनकी वाइब्रेशन भी ऊपर गई। लेकिन वो फिफ्टी पर थे और उनको ऐसे देख देख कर आपने चिंता करनी शुरू की है, आपने डर क्रिएट करना शुरू किया, आपने कहा इसका क्या होगा, ये ऐसे करेगा तो कैसे होगा, ये कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा। ऐसा सोचते सोचते हमारी वाइब्रेशन कहाँ गई? नीचे गई। वो ऑलरेडी फिफ्टी पे थे, हम नीचे गए और हमारी वाइब्रेशन उन तक पहुंची, तो वो कहाँ गए? उनको लेके कहाँ जाना चाहते थे? ऊपर। और लेकर कहाँ चले गए? नीचे। जिम्मेवार कौन? हम। इसीलिए उनकी गलती हमारी सोच नहीं डिसाइड करती, हमारी सोच उनके भाग्य को बदल सकती है। इसीलिए हर एक परिस्थिति में सब क्या कहेंगे? उनके लिए दुआ कीजिए, उनके लिए दुआ कीजिए। दुआ मतलब वो नहीं जो कभी-कभी क्रिएट हो, दुआ मतलब मेरी भाषा ही दुआ की हो। जब हमने कहा कोई मुश्किल परिस्थिति आई और हमने कहा इसमें मेरे लिए कल्याण है, हमने उस परिस्थिति को दुआ दे दी है कि तुम कोई मुश्किल नहीं हो, तुम मेरे भाग्य को और श्रेष्ठ बनाने वाले आई हो, ऑटोमेटिकली भाग्य चेंज हो जाएगा। इसी तरह अब लोगों को दुआ देनी है। अगर कोई कुछ कर रहा है, कोई निर्णय सही नहीं ले रहा है, कोई उसका कर्म सही नहीं हो रहा है, इवन अगर वो आपका बच्चा है, हमें ये याद रखना पड़ेगा कि वो बच्चा सिर्फ बच्चा नहीं है, वो एक आत्मा है जो एक जर्नी पर चला है, उसके अपने कर्म हैं, वो अपना भाग्य अपने साथ लेकर आया है। आप अपनी अटैचमेंट की वजह से, अपने मोह की वजह से ये चाहेंगे कि आपके बच्चे के भाग्य में कभी कोई गलती आए ही ना, लेकिन हमारे चाहने से ऐसा होता नहीं है। ये हमारे पास पावर नहीं है कि हम उसके भाग्य को परफेक्ट बना दें, लेकिन हमारे पास ये पावर है कि उसके भाग्य में कुछ भी आ जाए हम उसको पावरफुल परफेक्ट बना दें ताकि वो अब सही कर्म करके अपना भाग्य चेंज कर ले। वो हमारे पास पावर है। तो पता होना चाहिए कौन सी पावर है और कौन सी पावर नहीं है। हम चाहते हैं उनके जीवन में कुछ रॉन्ग आए ना, ऐसा हो नहीं सकता है। चाहे कोई छोटी बात आए, चाहे उनके लिए कोई बड़ी बात जो होने लग आए, बातें तो आएंगी ही, क्योंकि हम कलयुग के अंतिम समय पर चल रहे हैं। हर आत्मा कई कर्मा डिपॉजिट करके आई हुई है और वो सडनली उनके जीवन में ऐसे बात बनकर आ जाती है।
अब वो उनके सामने वो बात आई क्यों? क्योंकि कुछ कर्म किया था, उसी का तो परिणाम आया है। हम चाहते हैं कि परिणाम ही ना आए, हम नहीं रोक सकते उसको। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ से मैंने बॉल फेंका, वो कर्म है, बॉल वापस आ रहा है, वो परिणाम है। आपका बच्चा वो बॉल फेंक कर आया हुआ है, वो सामने से वो बॉल, उसका भाग्य वापस आना ही है। आप कितना भी सोचो वो नहीं आना चाहिए, आपके सोचने से वो नहीं हो सकता, क्योंकि वो बॉल वो बच्चा ऑलरेडी पहले फेंक कर आया है। चाहे उसने वो इस जीवन काल में फेंकी है या पहले कभी फेंकी है, लेकिन अब आपके पास क्या पावर है? वो फेंक कर आया हुआ है, कब फेंक कर आया हमें पता नहीं, हमें सिर्फ क्या दिखाई दे रहा है, वो बात उसके जीवन में आ रही है। क्या आप उस बात को आने से रोक सकते हैं? आप अलग-अलग लोगों के पास जाइए, प्लीज़ इस भाग्य को बदल दीजिए, इसके सामने जो बातें आ रही हैं इसको चेंज कर दीजिए। कोई नहीं चेंज कर सकता, क्योंकि हर कर्म का परिणाम उस आत्मा के साथ-साथ चलता है। लेकिन जब वो बॉल सामने से आ रही है, मतलब उसके जीवन में वो भाग्य में वो बात आ रही है, किसी के भी हमारे आसपास, इस समय हम उस सिचुएशन को कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे, वो हमारा नया कर्म है। हम पुरानी फेंकी हुई बॉल के परिणाम को नहीं रोक सकते, लेकिन अब हमारा बच्चा कौन सी बॉल फेंकेगा वो उसको गाइड कर सकते हैं हम कि नहीं कर सकते? कर सकते, नहीं कर सकते। लेकिन ये वो वाली गाइडेंस है जो बोल बोल के नहीं की जा सकती है, क्योंकि ज़्यादा बोलेंगे तो उस समय घर में क्या होने लगेगा, क्या होने लगेगा? कुछ चीज़ें शब्दों से नहीं करनी चाहिए, क्योंकि शब्दों से तो करके हमने ट्राई कर लिया था, शब्दों से उन्होंने हमारी बात नहीं मानी। कई बार हमें लगता है वो हमारी बात क्यों नहीं मानते हैं, वो हमारी बात मान ही नहीं सकते हैं क्योंकि वो भाग्य में वो परिणाम लिख कर लेकर आए हैं। तो हम उस बात पे भी गुस्सा हो जाते हैं कि ये मेरी बात क्यों नहीं समझता, ये डिसीशन क्यों राइट नहीं ले रहा। वो डिसीशन रॉन्ग ले रहा है, मतलब वो बॉल उसके सामने आनी ही आनी है। लेकिन हम उसके डिसीशन को अभी इस समय नहीं चेंज कर सकते, लेकिन हम उसको ये शक्ति दे सकते हैं कि जब वो बात उसके सामने आ रही है तो बात को फेस करने की पावर, बात को फेस करने की पावर हम उसकी बढ़ा सकते हैं या नहीं बढ़ा सकते? बढ़ा सकते हैं ना। लेकिन हम बढ़ाने की जगह क्या कर देते हैं? हम उसकी शक्ति को बढ़ाने की जगह क्या कर देते हैं? हम उसकी शक्ति को घटा देते हैं। क्यों घटा देते हैं? क्योंकि हम गलत सोचते हैं उस बात के अंदर। क्योंकि हमारी सोच ये नहीं होती कि इसमें कल्याण है, हमारी सोच होती है ऐसे कैसे हुआ, मेरे बच्चे के साथ ऐसे कैसे हुआ, अब कैसे होगा, अब क्या होगा, अब इसका भविष्य क्या। अब इतना तो बुरी बात भी नहीं थी, बात उतनी बुरी नहीं होती जितनी हमारी सोच बुरी हो जाती है। बुरी मतलब लोअर एनर्जी, लोअर एनर्जी। लेकिन मेरी सोच उस टाइम लोअर एनर्जी क्यों हो जाती है? क्योंकि मैंने सारा दिन में चलते हुए अपनी सोच को हाई एनर्जी पर लाए नहीं थे। तो यहाँ की फ्रीक्वेंसी को सेट करना है। जब सारा दिन की छोटी-छोटी बातों में इसकी फ्रीक्वेंसी को ऊपर रखेंगे, फिर अगर जीवन में कोई और बात आएगी भी तो इसकी भाषा कौन सी सेट होगी? इसकी भाषा कौन सी सेट होगी? ये उसी भाषा में बोलेगा। तो अगर कोई प्रॉब्लम आए तो चिंता करना राइट है या दुआ देना राइट है? लेकिन वो दुआ एक मिनट की नहीं, मेरी सोच ही दुआ बने। अब विजुअलाइज कीजिए कि आपकी लाइफ में कोई है जो कुछ ऐसा कर रहा है जो उसके लिए राइट नहीं है, या उसके जीवन में कुछ ऐसा हो रहा है जो राइट नहीं है। आप क्या दुआ देंगे, क्या थॉट देंगे जिससे उसकी वाइब्रेशन क्या हो जाएगी, ऊपर उठेगी। हीलिंग एक ऐसी चीज़ है जो सिर्फ हम अपनी नहीं करते, हम दूसरों की भी कर सकते हैं। सिर्फ अपनी सोच को ऊपर उठा के भी हम दूसरों की हीलिंग कर सकते हैं। हम मंदिर में जाते हैं, मस्जिद गुरुद्वारे में जाते हैं, आश्रम में जाते हैं, हमारी माइंड की हीलिंग होती है। हीलिंग मतलब हम जस्ट एंटर करते हैं, हम कहते हैं अच्छा लगा यहाँ के। अच्छा कैसे लगा? वहाँ कोई एनर्जी है। एनर्जी कैसे क्रिएट हुई? क्योंकि वहाँ हाई एनर्जी शब्दों का उच्चारण होता है। प्लेस ऑफ वर्शिप पे कैसे शब्दों का उच्चारण होता है? हाई एनर्जी शब्दों का उच्चारण होता है। तो हाई एनर्जी शब्दों का जहाँ उच्चारण हो रहा होगा वहाँ की एनर्जी क्या हो जाएगी? ऊपर। हम अपनी लो एनर्जी के साथ उस जगह पर जाते हैं, वो एनर्जी हम पर प्रभाव डालती है और हम ऊपर हो जाते हैं। फिर उसके बाद हम घर आते हैं, फिर हमारी घर की एनर्जी हम पर प्रभाव डाल देती है। लेकिन अगर हम अपने घर की एनर्जी को ही हाई एनर्जी बना दें, बना सकते हैं, नहीं बना सकते? बना सकते, नहीं बना सकते? बहुत इजी है। हमने बहुत मेहनत कर ली है लाइफ में। किस चीज़ पर मेहनत की? अपने परिवार को सब कुछ देना है। क्या सब कुछ देना था? उनको बेस्ट घर, उनको बेस्ट पढ़ाई, उनको बेस्ट साधन, एंड ये सब कुछ कितना इम्पोर्टेंट था। लेकिन आपको नहीं लगता उनको बेस्ट वातावरण भी देने की ज़रूरत है? देने की ज़रूरत है या नहीं है? मकान मेरा बड़ा हो लेकिन एनर्जी भारी हो, मकान में एक कमरा कम हो लेकिन वाइब्रेशन में सुकून हो, और वो सुकून से घर में रहने वालों को शक्ति मिले, कौन सा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है?
कौन सा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है? तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? अपने यहाँ की वाइब्रेशन को क्या करना पड़ेगा? ऊपर उठाना है। और वो वाइब्रेशन उस टाइम नहीं ऊपर उठानी जब कोई सिचुएशन आती है, वो वाइब्रेशन मेरी नॉर्मल सोचने का और बात करने का तरीका। लेकिन सारा दिन में अगर किसी ने कुछ किया कुछ किया और मैंने उनके लिए ये क्यों, वैसे क्यों, ऐसे क्यों, वैसे वाला स्क्रिबल किया और सडनली मेरे बच्चे के जीवन में कोई बात आए, हम दुआ उस टाइम क्रिएट नहीं कर सकेंगे, क्योंकि मेरे माइंड को कौन सी फ्रीक्वेंसी पे बोलने की आदत पड़ गई, कौन सी फ्रीक्वेंसी पे बोलने की आदत पड़ गई है, तो वो वही भाषा बोलेगा उस टाइम, ऐसा क्यों, ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, क्योंकि रोज़ वो बोलता है ऐसा क्यों, ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, उस टाइम भी वो वैसा ही बोलेगा। तो फुल स्टॉप लगेगा नहीं, थॉट्स बहुत चलेंगे और वातावरण घर का क्या हो जाएगा, और हैवी हो जाएगा। घर का वातावरण इतना हैवी हो जाता है कि जिसके माइंड पे वो बात चल रही होती है, जिसके लाइफ में वो प्रॉब्लम चल रही होती है, उसका घर आने का मन भी नहीं करता, कहते घर आके और टेंशन बढ़ जाती है। ऐसे समय पर अगर हम किसी के लिए कुछ भी ना कर सकें, कुछ कुछ चीज़ें होती है ना, हम उनके लिए कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम उनको एक गिफ्ट दे सकते हैं कि उनके लिए हम घर के वातावरण को कैसा बना दें, कैसा बना दें, इतना शक्तिशाली बना दें कि वो पूरा दिन भी अगर अपना मन परेशान होकर उनका घर आए तो जैसे ही घर आए तो उस माइंड की हीलिंग हो जाए। और हीलिंग कैसे हो जाएगी? उस घर में रहने वाले लोगों की वाइब्रेशन की वजह से। लेकिन ये करना कब पड़ेगा? उस टाइम नहीं कर सकते, ये उस टाइम नहीं कर सकते, कोई कर ही नहीं सकता। जो अपनी लाइफ की नॉर्मल सिचुएशंस में हाई वाइब्रेशन पे नहीं सोचेगा, वो लाइफ की क्राइसिस में हाई वाइब्रेशन पे कैसे सोच लेगा? कर ही नहीं सकता। लेकिन जो सारा दिन की रोज़ की वाइब्रेशन हाई रखेंगे, उनको तो दूसरी वाइब्रेशन की भाषा ही भूल जाएगी कि कैसे होती है, तो वो ऑटोमेटिकली उस टाइम वो वाइब्रेशन पर बोलेंगे। और जब हम अच्छा सोचते हैं, श्रेष्ठ सोचते हैं, कम सोचेंगे ऑटोमेटिकली, तो संकल्पों की शक्ति क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। That means thought power. जब संकल्पों की शक्ति बढ़ जाती है तो कौन सी सिद्धि आ जाती है? संकल्पों की जब शक्ति बढ़ जाती है, मतलब बीज क्या हो गया? शक्तिशाली हो गया। जब ऐसे ही बीज फेंकते रहेंगे ना सारा दिन, तो वो बीज का वृक्ष नहीं निकलेगा।
लेकिन विधि पूर्वक जब बीज डलता है तो उस बीज का वृक्ष और वृक्ष पे फल निकलते हैं। तो जो संकल्प शक्तिशाली हो जाते हैं, जो मन शक्तिशाली हो जाता है, उनको एक वरदान मिलता है और वो होता है संकल्पों की सिद्धि का। अब आप जैसा सोचेंगे वैसा होने लगेगा। हम सब अपने प्राचीन भारत में सुनते हैं ना, ऋषि मुनि तपस्वी संन्यासी तप किया और तप करके ऐसी शक्ति आई कि वो जो बोलते थे तथास्तु हो गया। सुना है नहीं सुना? हाँ, बट अच्छा बोलते थे तो तथास्तु, और अगर ऑपोजिट भी बोला तो तथास्तु। मतलब क्या हुआ? पावर आ गई है। और पावर ये आ गई है कि जो थॉट क्रिएट करेंगे, जो बोलेंगे वो हो जाएगा। आपको चाहिए ऐसा माइंड कि जो सोचेगा वो हो जाएगा? ऐसा माइंड चाहिए? किसको चाहिए ऐसा माइंड? सबको नहीं चाहिए। क्या वो डर लग रहा है कहीं हम उसको ठीक से यूज़ कर पाएंगे कि नहीं यूज़ कर पाएंगे? वो मिलेगा ही तब अगर अच्छा अच्छा यूज सोच सोच के सोच सोच के तभी वो स्थिति तक पहुंचेंगे। कम जब सोचते हैं, सही सोचते हैं, तो हर सोच में ताकत आ जाती है। अभी क्या हो रहा है, हम सोचते बहुत हैं लेकिन फिर भी रिजल्ट नहीं निकलता। हम कहते हैं ना मैंने तो इतना सोचा फिर भी नहीं हुआ। सिर्फ सोचने से नहीं होता, शक्तिशाली सोच होनी चाहिए, उस सोच में पावर होनी चाहिए। सिर्फ सोचने से रिजल्ट नहीं होता, पावरफुल सोचने से रिजल्ट होता है। लेकिन पावरफुल सोच कैसे क्रिएट होगी? सारा दिन वेस्ट नहीं होनी चाहिए। चलिए अब भाषा बनाते हैं। किसी के अंदर कोई संस्कार है जो सही नहीं है, आपने उसके गलत संस्कार का चिंतन नहीं, आपने उसको उस संस्कार के लिए दुआ देनी है। कर सकते हैं? और दुआ मतलब आप जो वाइब्रेशन पर उसको लेकर आना चाहते हैं, आप वो जैसे सिचुएशन में अभी कल्याण नहीं है, लेकिन हमने क्या थॉट क्रिएट की, इसमें कल्याण है, और कल्याण है बोलकर हमने उस सिचुएशन को कौन सी वाइब्रेशन पर उठाया? कल्याण की वाइब्रेशन पर। और अगर हमने सोचा ये क्या हो गया, अब कैसे चलेगा, अब तो सब कुछ खत्म हो गया, तो हम उस सिचुएशन को कौन सी वाइब्रेशन पे लेकर, सब कुछ खत्म। चॉइस हमारी है। अब इसी तरह किसी के अंदर कोई संस्कार है जो आपको सही नहीं लगता है, आप उसको ऊंची वाइब्रेशन पर लेकर आइए, जिस वाइब्रेशन पर आप चाहते हैं कि वो होना चाहिए। तो दुआ दीजिए, इसमें भी कल्याण है। परिस्थिति के लिए बोला, व्यक्ति के लिए क्या बोलेंगे? व्यक्ति के लिए क्या बोलेंगे?
व्यक्ति के लिए क्या बोलेंगे? अच्छा, कोई एक संस्कार बताइए जो किसी के अंदर चेंज करना है, अपने अंदर नहीं, किसी और के अंदर। एनीबडी?
ईश्वर सद्बुद्धि प्रदान ईश्वर सद्बुद्धि प्रदान करे।
हाँ जी,
आपका कल्याण होगा। उसके साथ सब बहुत अच्छा होगा।
इसके साथ सब कुछ। हाँ, अगर आपको लग रहा है कि किसी के साथ बार-बार कुछ गलत हो रहा है, आपको पता है वो बार-बार गलत नहीं होता, वो पहले एक दो बार ही गलत होता है कुछ, लेकिन जब एक दो बार गलत होता है ना, हमारी सोच बनती जाती है इसके साथ तो गलत ही हो रहा है, इसके साथ तो आप सिर्फ ये करके देखना है। हम सबके पास संकल्प से सिद्धि है। एक बार कुछ गलत होता है, दूसरी बार गलत होता है, हम कहते हैं कमाल है, इसके साथ तो बार बार ही गलत हो रहा है, बार बार अभी हुआ नहीं होता, अरे बार बार ही गलत हो रहा है। फिर सामने से कोई बोलता है अरे इसके साथ फिर गलत हो गया, तीसरा बोलता है देखो ना जब कोशिश करता है तब गलत ही होता रहता है। अब दो बार, चार बार, दस बार गलत ही हो रहा है, गलत ही हो रहा है, गलत ही हो रहा है, तो अगली बार अच्छा होने के चांसेस। और जैसे ही अगली बार फिर गलत होता है, कहते हैं मुझे पता था इस बार भी नहीं होने वाला है। ये लॉ है, संकल्प से सृष्टि ये एक लॉ है, संकल्प से सिद्धि ये एक लॉ है। लॉ मतलब नियम है ये। और अगर किसी के साथ कुछ गलत हुआ, अब दुआ दीजिए, दुआ दीजिए, मतलब फील भी नहीं होगा हाँ स्टार्टिंग में कुछ भी अच्छा, लेकिन सिर्फ बोलना है, बोल बोल के उस फीलिंग को क्रिएट करना है। गलत हो रहा है, हम क्या थॉट क्रिएट करेंगे? क्या थॉट क्रिएट करेंगे? इसका सब परफेक्ट हो रहा है, बढ़िया के अलावा इसके साथ और कुछ हो ही नहीं सकता, सफलता के अलावा इसके जीवन में कुछ और आ नहीं सकता। आप सिर्फ सोचते जाइए, बोलते जाइए। सामने वाले कोई आके कहेगा अरे फिर से बोलो, कुछ भी नहीं है ऐसा, सब परफेक्ट है। वो कहेगा नहीं मैंने तो सुना, कहना नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, सब बढ़िया है। आप सोचते जाइए और बोलते जाइए। ज़रूरी नहीं है तुरंत एक मिरेकल क्रिएट होगा, कोई मैजिक नहीं हो रहा यहाँ पे, लेकिन ये डेफिनेट होगा कि तुरंत उसकी वाइब्रेशन क्या होने लग जाएगी, ऊपर उठने लग जाएगी। और जैसे ही उसकी वाइब्रेशन ऊपर उठने लग जाएगी, उसका कर्म चेंज हो जाएगा, और जैसे ही उसका कर्म चेंज हो जाएगा, उसका परिणाम चेंज हो जाएगा, और वो है संकल्प से सिद्धि। ये सारा दिन वर्क कर रही है, सारा दिन वर्क कर रही है। इसलिए सबसे ज़्यादा ध्यान एक्चुअली किसका रखना चाहिए? सबसे ज़्यादा ध्यान किसका रखना चाहिए?
क्योंकि यहाँ से जो निकलेगा वो सिद्ध होने लगता है। तो अपनी भाषा को क्या बनाना है? अपनी भाषा को क्या बनाना है? शुद्ध श्रेष्ठ आशीर्वाद की भाषा, दुआओं की भाषा, मिरेकल की भाषा। मिरेकल क्रिएट करने हैं ना अपने लाइफ के अंदर। इवन अ सिंपल चीज़, किसी के शरीर में कोई रोग है, अपने ही शरीर में कोई बीमारी है, आप सिर्फ उसी पर एक्सपेरिमेंट कर लो और आपको रिजल्ट मिल जाएगा। कुछ दर्द हो रहा है ना, आप सिर्फ बार बार बोलो दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है, आज फिर दर्द हो रहा है, इतना दर्द हो रहा है। सामने वाला पूछता है क्या हाल है, क्या बताऊं, इतना दर्द हो रहा है। फिर वो भी कहता है अच्छा दर्द हो रहा है, आज फिर दर्द हो रहा है। फिर दूसरा उसको कोई बोलता है वो कैसे हैं, बोलो क्या बताएं, आज भी उनको दर्द हो रहा है। आप विजुअलाइज भी नहीं कर सकते कितना दर्द की एनर्जी क्रिएट होती है सडनली। और जब इतनी सारी वाइब्रेशन आती है ना, दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है, तो उसके बाद वो दर्द, उसके बाद वो दर्द, ये एक्सपेरिमेंट करना है, ये मैजिक नहीं है, ये नॉर्मल साइंस है। ये साइंस किसकी साइंस है? ये साइंस ऑफ द माइंड है। विज्ञान अर्थात science of the outer world, ज्ञान अर्थात science of the inner world. अब अगर आपको कुछ दर्द हो रहा है, आप सिर्फ उस अंग के लिए जो दर्द हो रहा है, शरीर में जो इम्बैलेंस लग रहा है, आप उस दर्द अंग के लिए सिर्फ थॉट क्रिएट कीजिए, सब बढ़िया है, ये एकदम परफेक्ट है। यहाँ जो एनर्जी ब्लॉकेज थी वो क्लीन हो चुकी है, वो क्लियर हो चुका है, सब परफेक्ट है, परफेक्ट है। दर्द हो रहा होगा, कोई आपको पूछेगा आप कैसे हो, दर्द हो रहा है, कहो नहीं कौन सा दर्द, सब परफेक्ट है। अपना दर्द डॉक्टर के अलावा किसी और को सुनाने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि जैसे आपने दूसरों को बोला सब परफेक्ट है, सडनली दस लोग आपके लिए थॉट क्रिएट करने वाले हैं, अरे आज तो वो परफेक्ट है, आज तो वो परफेक्ट है, आज तो वो परफेक्ट है। जब इतनी परफेक्ट दुआएं आएंगी, वो उस शरीर के अंग पर हिट करती है वो वाइब्रेशन, और वो शरीर के अंग की हीलिंग शुरू हो जाती है। हमें वाइब्रेशन को इधर लेके जाना है या इधर लेके जाना है, वो चॉइस हमारी है, क्योंकि वो जहाँ है वहाँ तो रहने नहीं वाली है। वो या तो वहाँ से ऊपर जाएगी या वो वहाँ से कहाँ जाएगी, नीचे जाएगी। चॉइस किसकी है? चॉइस किसकी है? तो आपका क्या हालचाल है?
आपका क्या हालचाल है? बहुत परफेक्ट है। और आपके शरीर का क्या हालचाल है? परफेक्ट है। आपके बच्चे कैसे चल रहे हैं? देखो, एक ही शब्द में सारे आंसर खत्म हो जाते हैं। कम सोच, कम बोलना, समय भी बचता है, शक्ति भी बचती है। लेकिन ये सिर्फ बोलने के लिए नहीं है, इसको हमारी सोच बनानी है, इसको हमारी सोच बनानी है। लोगों को राय देनी है, लोगों को शिक्षा देनी है, लेकिन दुआ में सिर्फ एक चीज़ होनी, इनका सब कुछ परफेक्ट है, सब बढ़िया है, सफलता के अलावा कुछ और है ही नहीं। दुआ वो चीज़ नहीं होती है जो कभी-कभी दी जाती है। दुआ वो चीज़ नहीं होती है जो जन्मदिन के दिन, नए साल के दिन, दिवाली के दिन दी जाती है। दुआ वो चीज़ होती है जो हर संकल्प में क्रिएट की जाती है, क्योंकि दुआ मतलब एक हाई वाइब्रेशन थॉट। तो क्यों ना हम एक हाई वाइब्रेशन थॉट को अपनी नॉर्मल वे ऑफ थिंकिंग बना दें, क्यों हम नीचे उतरें? और जैसे ही हमारी थॉट हाई वाइब्रेशन होगी तो हमारे संकल्पों की गति, हमारे संकल्पों की गति अपने आप धीमी हो जाएगी। और जब ये होगा तो कोई भी परिस्थिति का सामना करना, कोई भी परिस्थिति का सामना करना हमारे लिए बहुत सहज होगा। हमें परिस्थिति परिस्थिति नहीं लगेगी, वो जीवन की एक नॉर्मल सीन है। इवन जीवन की सबसे बड़ी परिस्थिति जहाँ किसी ने हमारे परिवार में या समीप में किसी ने अपना शरीर त्याग करके आत्मा जर्नी पर आगे गई है, उसमें भी हमारी सोच कैसी होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए? उस समय तो सबसे ज़्यादा याद रखना चाहिए कि हमारी सोच उनकी वाइब्रेशन को ऊपर उठा रही है या नीचे लेकर आ रही है। सोचना चाहिए उस समय उनके बारे में या नहीं सोचना चाहिए? सोचना चाहिए, नहीं सोचना चाहिए? हाँ, सोचना चाहिए, नहीं सोचना चाहिए? उस समय तो हमारी वाइब्रेशन का उनके ऊपर सबसे ज़्यादा असर पड़ता है, क्योंकि वो बॉडी से डिटैच हो गए ना, तो उनकी कैचिंग पावर बहुत हाई हो जाती है। तो इसलिए जीवन की सबसे बड़ी परिस्थिति, उसमें भी जितनी बड़ी परिस्थिति उससे बड़ी हमारी सोच। परिस्थिति हमारी सोच नहीं, हमारी सोच परिस्थिति को बनाती है। हमेशा याद रखना है, सृष्टि से संकल्प नहीं बनता, संकल्प से सृष्टि बनती है। तो सृष्टि को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करनी है। अटेंशन किस पर? अब एक मिनट साइलेंस में अपनी लाइफ की कोई एक चीज़ ढूंढिए जिसके बारे में आपको अपनी सोच को चेंज करना है। अभी करेंगे, लेकिन अपनी फैमिली, बच्चे, उनके संस्कार कन्वर्ट कीजिए इस समय अपनी थॉट को कन्वर्ट कीजिए। वो जो कर रहे हैं, वो जो उनकी नेचर है, वो नहीं सोचना है, जो उनको बनाना चाहते हैं वो सोचना है। और सोचने की भाषा क्या है कि वो ऑलरेडी है ही। स्पेसिफिक दुआ को क्रिएट कीजिए अभी कि कैसे सोचना है उनके बारे में। और जीवन में कोई सिचुएशन अपने या उनके या अपने वर्क प्लेस पे, उसकी हाईएस्ट वाइब्रेशन थॉट क्रिएट कीजिए। जो दिख रहा है वो नहीं सोचना, जो देखना चाहते हैं वो सोचना है। और सोचने की भाषा क्या है? वो है ही, हुआ ही पड़ा है। स्पेसिफिक। ओके, किस किस को आ गया कि क्या कैसे दुआ देने हैं? आ गया? क्लियर एवरीबॉडी? किसी को नहीं आ रहा तो अभी बताइए, उसी टाइम अभी उसको आंसर करके फाइनल करें। कोई भी सिचुएशन जिसके लिए आपको नहीं आ रहा कि क्या लाइन क्रिएट करनी है, कुछ ढूंढा था, क्रिएट किया था या नहीं क्रिएट किया? किस किस ने क्रिएट किया है? ऊपर क्रिएट किया, किसी ने शेयर करना है क्या क्रिएट किया? किसी का भी अगर बहुत पर्सनल ना हो, एग्जाम्पल दो ताकि सबको आएगा कि कैसे क्रिएट करना है उसको। क्या सिचुएशन एक लाइन में और थॉट को क्या कन्वर्ट किया वो एक और लाइन। कौन? हाँ जी,
हमसे जुड़े हुए लोगों को हमेशा बहुत कॉन्शियस रहना है उनके आसपास की चीज़ों के लिए।
हम्म, नहीं तो थॉट क्या है?
वो बहुत बुद्धिमान और कॉन्शियस रहते हैं, हर चीज़ को सही से परखते और सीखते हैं।
हाँ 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 जी,
विचार उनके बड़े सदाचारी होते हैं,
वेरी गुड। और उनका हर निर्णय
सही होता है उनके,
और उनका हर कर्म।
सब कुछ उनके परफेक्ट है या फिर।
अब आप ये देखिए कि आप किसी के लिए ऐसा सोच रहे हैं, आपका हर निर्णय सही है, आपका हर कर्म श्रेष्ठ है, आपके ऊपर किसी का प्रभाव नहीं पड़ता, जैसे ही ये वाइब्रेशन जाएगी, वो अगर यहाँ होंगे तो कहाँ उठ जाएंगे? और ये ही ऑपोजिट, ये तो पता नहीं किस किस के संग में आ गया है, इसके ऊपर तो गलत संग पड़ गया है, इसकी आदतें बिगड़ती जा रही हैं। दिख रहा है कि वो हो रहा है, राय भी देनी है, लेकिन राय से पहले क्या देना है? राय से पहले दुआ देखकर उसकी स्थिति को क्या करना है? ऊपर उठाना है, तब तो कोई राय काम करेगी, नहीं तो करनी भी नहीं है। और राय देने की भी भाषा को अगर पॉजिटिव करते हैं तभी व्यक्ति राय स्वीकार करता है, नहीं तो सिर्फ उनका ईगो और हमारा ईगो क्लैश करता है इकट्ठे। तो भाषा पता चल गई कैसे क्रिएट करनी है। ये होना चाहिए नहीं, ये है। ये नहीं बोलना इसको ऐसा होना चाहिए, नहीं, होना चाहिए मतलब वो नहीं है। हम ये रिपीट कर रहे हैं कि वो नहीं है। हमें ये नहीं कहना है प्रभु उनको सद्बुद्धि दे, दे मतलब, दे मतलब अभी नहीं है। भाषा, भाषा, उनकी बुद्धि कैसी है, उनकी बुद्धि कैसी है, जितना ऊंचा उठाकर लेके जाना चाहे लेकर जाइए।
हम सेम वाइब्रेशन हम तो हाई लेवल का दे रहे हैं और मान लीजिए मैं किसी और अपनी ही फैमिली में बात करूँ, अगर वही वो नेगेटिव वाइब्रेशन अगर क्रिएट कर रहे हैं,
हाँ, तो मतलब हम हाई लेके जा रहे हैं, लेकिन जिनके लिए हम हाई रहे हैं वो नेगेटिव है,
नहीं मैम वो तो खैर है ही है, और।
लेकिन कोई और, कोई बात नहीं ना, तो ठीक है, चलो इसको विजुअलाइज करते हैं। वन टू थ्री, थ्री लोग बैठे हैं, एक वो है जिनकी सिचुएशन चल रही है, तो लेट्स से वो फिफ्टी पर हैं, ठीक है। एक हम हैं जो अब फिफ्टी से कहाँ उठ रहे हैं, हम जा रहे हैं एट्टी की तरफ, लेकिन तीसरा जो हमारी फैमिली में है वो तो थर्टी की तरफ जा रहा है। किसका असर ज़्यादा होगा, जो थर्टी की तरफ जा रहा है या जो एट्टी की तरफ जा रहा है? क्यों क्यों क्यों? एनर्जी कहाँ से कहाँ फ्लो होती है? एनर्जी हमेशा हायर से लोअर पे फ्लो होती है। सिर्फ हमें ध्यान क्या रखना है, आप अपने हाई को जितना हाई लेकर जा सको। और दूसरी चीज़, ये थॉट भी ख़त्म कर दो कि दूसरे की एनर्जी नेगेटिव है, ये थॉट भी नहीं क्रिएट करनी है, क्योंकि जैसे ही मैंने ये थॉट क्रिएट की इनकी तो नेगेटिव है, तो मैं अपने आप को कहाँ लेकर आई? आप, आप, आप ये थॉट उनके लिए क्रिएट करो, इनकी सोच बहुत श्रेष्ठ है, और आपकी वाइब्रेशन उस तीसरे की, ठीक है, जिसके लिए कर रहे हो वो तो कर रहे हो, लेकिन जो थर्ड है जो चिंता कर रहा है उसको भी तो हीलिंग की ज़रूरत है ना। इसके लाइफ में प्रॉब्लम है, आप उसके लिए दुआ कर रहे हैं, और तीसरा जना चिंता कर रहा है, लेकिन जिसको प्रॉब्लम है उसको हीलिंग चाहिए, लेकिन जो चिंता कर रहा है उसको भी तो हीलिंग चाहिए, तो आप उसके लिए भी एक थॉट क्रिएट करेंगे। तो आप सिर्फ इसको ऊपर नहीं उठाएंगे, आप इसको भी ऊपर उठाएंगे। लेकिन अगर आपने सोचा कि ये नेगेटिव सोच रहा है तो उसकी सोच आपको नीचे लेकर आएगी, तो आपकी हीलिंग ये बीच वाले पर भी असर नहीं करेगी। दुनिया को बदलने के लिए, घर को बदलने के लिए सबको बदलने की ज़रूरत नहीं होती है। कितने लोगों को बदलने की ज़रूरत है? कितने लोगों को? घर में सिर्फ एक अगरबत्ती की ज़रूरत होती है, घर में सिर्फ एक दिए की ज़रूरत होती है, बस वो काफ़ी होता है पूरे घर को रोशनी और दिशा दिखाने के लिए। लाइट हाउस एक होता है, पूरे समुद्र की हर जहाज़ को वो दिशा दिखाता है, सिर्फ एक जगह स्थिर डायरेक्शन दे रहा है, एक। सबको बदलने की ज़रूरत नहीं है। ये वेट नहीं करना कि सब बदलेंगे, लेकिन ये पक्का है कि एक बदलेगा तो घर बदलेगा, क्योंकि एक के बदलने से बाकी सबकी वाइब्रेशन क्या होने लगेगी, ऊपर उठने लगेगी, राइट। तो अब अपने कुछ संकल्प लिख लेते हैं आज। लिख लीजिए, फ़ोन पे टाइप कर लीजिए, फ़ोन पे रिकॉर्ड कर लीजिए, जो हमने आज से रोज़ शुरू करने हैं। और उसमें आप ये वाले भी अपना संकल्प ऐड करेंगे जो आपने अपनी सिचुएशन के लिए स्पेसिफिक किया या आपने किसी परिवार के सदस्य के लिए सिचुएशन स्पेसिफिक किया। एंड ये सिर्फ परिवार के लिए नहीं होता, कई बार हमारे साथ जो काम करते हैं उनके अंदर भी बहुत अलग-अलग संस्कार होते हैं। अब हम उनकी वही संस्कारों को बार-बार फोकस करते हैं, उनके लिए भी दुआ कीजिए। सपोज़ आपके ऑफिस में रोज़ कोई लेट आता है, कई लोगों के पास संस्कार होता है, प्यार से लेट आते हैं, कितना भी कोशिश करें वो ज़रूर लेट पहुंचते हैं। क्यों वो लेट पहुंच रहे हैं? उनके पास वो संस्कार बना हुआ है, तो वो आत्मा अपने संस्कार के परवश है। मुझे उसके संस्कार को पक्का नहीं कराना है, मुझे उसको एक नया संस्कार क्रिएट करना है। तो मुझे उसके लिए क्या दुआ क्रिएट करनी है? मुझे उसके लिए क्या दुआ क्रिएट करनी है? वो रोज़ लेट आते हैं, दुआ दीजिए, आप सही टाइम पे आएंगे नहीं, आए हैं। आप हर रोज़, आप हर रोज़ समय से पहले पहुंचते हैं, और हायर भी तो जा सकते हैं, चॉइस हमारी है। ऊंचा सोचने की कोई लिमिट नहीं है। जैसे आजकल नीचा सोचने की कोई लिमिट नहीं है, तो ऊंचा सोचने की भी कोई लिमिट नहीं है। ओके, पहला संकल्प, मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ, I am a powerful soul. दूसरा संकल्प, अब ये हम अपने लिए दुआ क्रिएट कर रहे हैं सारी, ताकि हमारे संस्कार चेंज होंगे। दूसरा संकल्प, मैं शांत हूँ, स्थिर हूँ, I am calm and stable. तीसरा संकल्प, मैं सदा खुश हूँ, I am always happy.
चौथा संकल्प, मैं निडर हूँ, मैं निश्चिंत हूँ। इस समय वातावरण में डर और चिंता फैली हुई है। कई बार बिना किसी कारण के हम इन्फेक्शन कैच कर लेते हैं। तो मैं निडर हूँ, मैं निश्चिंत हूँ। पांचवा संकल्प आप खुद अपने लिए क्रिएट करेंगे, डिपेंडिंग ऑन आप अपना कौन सा संस्कार चेंज करना चाहते हैं और भाषा कैसी होगी, जो आप बनना चाहते हैं मैं वो हूँ। खुशी चाहिए नहीं, मैं सदा खुश हूँ। उसी तरह पांचवा वाला संकल्प आप क्रिएट करेंगे, अपना स्पेसिफिक संस्कार जो आप चेंज करना चाहते हैं। छठा, मेरा शरीर निरोगी है, स्वस्थ है और हमेशा रहेगा। My body is perfect and healthy always. अगर शरीर में कुछ भी दर्द, कोई पैरामीटर रेंज से बाहर, उसके लिए संकल्प कीजिए जो आप चाहते हैं। आप कहें वो वाला पैरामीटर बिल्कुल परफेक्ट है, नॉर्मल है, फिगर भी दीजिए उसको। आपको पता है बीपी नॉर्मल कितना होता है, शुगर नॉर्मल कितना होता है। आप ये संकल्प क्रिएट करेंगे, मेरा ब्लड प्रेशर उतना जितना नॉर्मल आपको बनाना है, वो फिगर को आप कोट करेंगे। कोई भी पैरामीटर आपकी बॉडी में चेंज्ड है, आप उसके लिए स्पेसिफिक संकल्प करेंगे। मेरा कोलेस्ट्रॉल, मेरा थायराइड, मेरा शुगर लेवल, और वो स्पेसिफिक वैल्यू देंगे वहाँ। ये मत सोचिएगा कि 300 से मैं सीधा 100 कैसे बोलूँ, मैं पहले 250 बोलूँ, कुछ नहीं, 300 से सीधा 100 बोलना है। संकल्प की शक्ति है। सेवेंथ संकल्प अपने रिश्तों के लिए, मैं सबको स्वीकार करती हूँ, सब मुझे स्वीकार करते हैं। मेरा हर रिश्ता प्यार और सम्मान की नींव पर टिका हुआ है। और एक बहुत इम्पोर्टेंट संकल्प, मेरा परिवार एकजुट है, यूनाइटेड है और हमेशा रहेगा। I accept everyone, everyone accepts me. My relationship stand on trust and respect. My family is united and will always be. एक संकल्प अपने कर्म क्षेत्र, मतलब जो आप काम करते हैं उसके लिए आप रखिए, वो आप बनाएंगे अपने आप। जो भी आपका प्रोजेक्ट चल रहा है, जो भी आपकी डेडलाइन चल रही है, जो भी आपका एम्बिशन है, जो भी आप बनना चाहते हैं, आप वो लिखिए कि वो हम बन चुके हैं, वो अचीव कर चुके हैं, क्योंकि संकल्प से सिद्धि होती है। सफलता मेरे लिए निश्चित है।
और आखिरी संकल्प, परमात्मा की शक्तियाँ और दुआएं मेरे चारों तरफ सुरक्षा कवच है। इसको विजुअलाइज कीजिए। परमात्मा की शक्तियाँ और दुआएं मेरे चारों तरफ एक सुरक्षा कवच है, divine white light energy circle. अब इसी में अगर आपके घर में कोई स्पेसिफिक बात चल रही है, किसी के लिए आपको अपनी सोच बदलनी है, उसको अगले उसके बाद, ये सारे आपके अपने लिए थे, ये सारे हमारे पर्सनल हैं। उसके बाद हमें स्पेसिफिक किसी सिचुएशन के लिए, सपोज़ किसी के अंदर, किसी के घर में धन की कोई कमी आई है, कोई बात आ रही है, तो हमें लिखना है हमारे पास भरपूर धन है। बिजनेस में कुछ ऊपर नीचे आया हुआ है तो हमने लिखना है कि मेरा बिजनेस पहले से भी बहुत अच्छा चल रहा है। अपना टारगेट सेट कीजिए कहाँ पहुँचना है और लिखिए कि हम ऑलरेडी वहाँ पहुँच चुके हैं। जो बात असंभव दिखाई देती है वो सोचिए और बोलिए वो हो चुका है। तो इसके बाद ये जो अपने लिए क्रिएट किए, उसके बाद फैमिली में किसी के लिए भी अपनी थॉट को बदलना है, किसी रिश्ते के लिए अपनी थॉट को बदलना है। अगर किसी के लिए हम बार बार ये सोचते हैं मेरी इनसे बनती नहीं है, पता नहीं इनको मुझसे प्रॉब्लम क्या है, मेरा इनके साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ होता ही रहता है, तो होता ही रहेगा। अगर आप उसके साथ एक थॉट चेंज करिए और आप थॉट क्रिएट कीजिए मेरा इनके साथ रिश्ता सबसे मजबूत है, ये मुझे स्वीकार करते हैं, मैं इनको स्वीकार करती हूँ। अगर कोई आपसे ठीक से नहीं बात करता, आप उनके लिए संकल्प कीजिए ये मुझे बहुत सम्मान देते हैं। जो दिख रहा है वो नहीं सोचना है, जो देखना है वो सोचना है। क्योंकि जैसे ही आपने सोचा ये मेरे साथ ही क्यों गलत करते हैं, वो वाइब्रेशन जाएगी, वो वहाँ से और गलत आएगा। और अगर आप यहाँ से एक थॉट भेजते हैं, वो थॉट उनकी हीलिंग करती है कि ये मुझे सम्मान देते हैं, ये मुझे समझते हैं, ये मुझे स्वीकार करते हैं, उनकी वाइब्रेशन ऊपर उठनी शुरू हो जाएगी। ओके, इजी इजी रख लीजिए फ़ोन। भाषा क्लियर हो गई। भाषा जानना इंपॉर्टेंट है। संकल्प तो हम फिर कभी भी किसी भी सिचुएशन के लिए बना सकते हैं। भाषा क्लियर होनी चाहिए। जो देखना चाहते हैं वो संकल्प क्रिएट करना है, और ये नहीं कहना ये होना चाहिए, ये कहना है ये ऑलरेडी हो चुका है। अब जैसे ही हम ये थॉट क्रिएट करते हैं ये हो चुका है, हम वाइब्रेशन कौन सी क्रिएट कर रहे हैं, this is दुआ, ये दुआ है। अब इस थॉट्स को रात को सोने से पहले एक बार ज़रूर बोलना है।
क्योंकि रात को जब हम सोने जाते हैं तो हमारा सबकॉन्शियस माइंड खुलता है, मतलब ये जो ऊपर का शोर है ये क्या हो जाता है, साइलेंट होता है। और रात को सोने से पहले हम जो सोचते हैं ना वो बिल्कुल डीप जाता है। इसलिए रात को सोने से पहले बहुत ध्यान से सोचना चाहिए, ऐसे कुछ भी सोचते हुए नहीं सो जाना चाहिए। इसीलिए परमात्मा को याद करके, मेडिटेशन करके, कुछ अच्छे ज्ञान की बातें भरकर, हाई एनर्जी वर्ड्स भरकर सोना चाहिए। और सोने से जस्ट पहले अपने इन संकल्पों को दोहरा लीजिए। आप अपनी लाइफ की कोई भी प्रॉब्लम आज डिसाइड कीजिए और आप उसके लिए एक संकल्प लिखिए और आप उसको रोज़ दोहराइए। विद इन एक मंथ, एक महीने के अंदर अंदर आपको चीज़ें बदलते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि आप बदल चुके हैं। क्योंकि आप बदल चुके हैं तो चीज़ें बदलनी ही बदलनी है, ये होना ही होना है, सर्टन है, हंड्रेड परसेंट। जितना लॉ ऑफ ग्रेविटी सर्टन है उतना ही लॉ ऑफ मैनिफेस्टेशन सर्टन है, उतना ही सर्टन है। इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। सिर्फ ध्यान रखना आपका खुद का मन ऑप्शन ना क्रिएट करे। शुरू शुरू में क्रिएट करेगा, ऐसे कैसे होता है, ऐसे कैसे, सिर्फ बोलते जाओ, फील भी नहीं हो रहा होगा, सिर्फ बोलते जाओ। शुरू शुरू में लगेगा हम झूठ बोल रहे हैं, लेकिन ऐसा है नहीं, बट बोलते जाइए, देखना चाहते हैं ना। थोड़े दिन के बाद फीलिंग क्रिएट हो जाएगी। तो पहला चेंज कहाँ आता है? यहाँ आता है। फिर धीरे धीरे वाइब्रेशन चेंज हो जाएगी और फिर उसका रिजल्ट उस परिस्थिति में दिखाई देगा। ये हीलिंग है। इससे हम अपने मन की हीलिंग कर सकते हैं, अपने संस्कारों की हीलिंग कर सकते हैं, अपने शरीर की हीलिंग कर सकते हैं, अपने रिश्तों की हीलिंग कर सकते हैं, अपने काम की हीलिंग कर सकते हैं, अपनी प्रकृति की भी हीलिंग कर सकते हैं। तो रात को सोने से पहले बेस्ट तो होगा अगर इसको एक बार लिखें। कितना टाइम लगेगा दस थॉट्स लिखने में? एक मिनट से भी कम, क्योंकि लिखने में फुल फोकस और अटेंशन रहता है। लेकिन वो लास्ट थॉट होनी चाहिए, उसके बाद फिर फ़ोन नहीं देखना है, मतलब लास्ट थॉट चाहिए वो फिर। और आंखें बंद करके लेट गए तो यही बोलते बोलते सो जाइए, मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ, मैं शांत हूँ, मैं स्थिर हूँ, मैं सदा खुश हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं निरोगी हूँ, सफलता नहीं। आप सिर्फ ये बोलते बोलते सो जाइए, अगले छः घंटे यही शब्दों का उच्चारण चलेगा। वाइब्रेशन क्रिएट हो गई है। ये सिर्फ यहाँ की हीलिंग नहीं करेगा, आपके शरीर पे यही शब्द चलेंगे अगले छः घंटे। अब इसका ऑपोजिट आप देखिए कि आप न्यूज़ देखते हुए या कोई सीरियल देखते हुए सो गए, कौन से शब्दों का उच्चारण चलता है फिर मन और शरीर पर? अनहेल्दी लाइफस्टाइल। तो रात को सोने से पहले 10 मिनट ज्ञान भरिए, स्पिरिचुअल कंटेंट, फिर इन शब्दों का उच्चारण कीजिए, मतलब इन संकल्पों को दोहराइए, फिर मेडिटेशन जो हम कल से सीखेंगे उसको 5 मिनट कीजिए और सो जाइए। गहरी नींद सोएंगे, गहरी नींद सोएंगे, क्योंकि ये करने से संकल्पों की स्पीड क्या हो गई? संकल्पों की स्पीड धीमी हो गई, संकल्पों की स्पीड धीमी हो गई। अब लेट गए, गहरी नींद सो गए। अब जैसे ही गहरी नींद सो गए, कम नींद की ज़रूरत पड़ेगी। आज हम ज़्यादा सोते हैं, इतना नहीं सोना पड़ता। कितने घंटे सोना चाहिए? डिपेंड्स ऑन ये कितना थका हुआ है ना। कौन ये थका हुआ नहीं, ये कितना थका हुआ है। जैसे ये लाइट रहेगा आपके ऑटोमेटिकली रोज़ के 1-2 घंटे बचेंगे। इसलिए जो जो लोग कहते हैं ना, नहीं नहीं हमारे पास मेडिटेशन करने का टाइम नहीं है, हमारे पास सेंटर आने का टाइम नहीं है, लेकिन जब वो आना शुरू करते हैं उनके ऑन एन एवरेज रोज़ के 2 घंटे बचते हैं, क्योंकि मन फ्रेश रहता है, एनर्जेटिक रहता है, दुआएं क्रिएट करता है तो लाइट रहता है, और जो दुआएं देते हैं उनको सारा दिन दुआएं मिलती भी हैं, दुआएं मिलती भी हैं। तो रात को सोने से पहले, और जब गहरी नींद सोएंगे तो ब्रह्म मुहूर्त अपने आप नींद खुलेगी, अलार्म लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। हम 24 घंटे का जो मुहूर्त समय है उस समय सो रहे हैं। अगर आपके घर में कोई फंक्शन हो, आप मुहूर्त के समय सोने जाएंगे? सोने जाएंगे नहीं। पंडित जी इंतज़ार नहीं करते हैं किसी की भी, कहते मुहूर्त निकल रहा है। हम कहते पर वो आए ही नहीं, कहते वो आए नहीं, हम कुछ नहीं कर सकते, जल्दी जल्दी करो उद्घाटन, क्योंकि मुहूर्त निकल रहा है। मुहूर्त मतलब क्या? High vibration time. तो 24 घंटे का भी एक मुहूर्त टाइम होता है। कौन सा टाइम होता है वो? सुबह 4 से 5 के बीच। कलयुग के अंतिम समय पर हम ऐसी दुनिया क्रिएट कर रहे हैं या उस समय लोग सोने जा रहे हैं। तो ये सिर्फ लाइफस्टाइल चेंजेस हैं। तो ब्रह्म मुहूर्त के समय अपने आप नींद खुलेगी और फिर उस समय उठकर हम मेडिटेशन करेंगे, योगा करेंगे, प्राणायाम करेंगे, ज्ञान स्टडी करेंगे। तो आप सोचो सारा दिन 10 ऑन 10 रहेंगे या नहीं रहेंगे? ऑटोमेटिकली रहेंगे, नहीं रहेंगे? सुबह उठकर पहले फ़ोन नहीं देखेंगे, अखबार नहीं देखेंगे, हमें दुनिया की बातें भरकर अपने मन की शक्ति को घटाना नहीं है, मन की शक्ति को बढ़ाकर दुनिया को बदलना है। दुनिया को क्यों कंज्यूम करते रहते हैं हम अपने माइंड के ऊपर? जितना हम दुनिया को अपने माइंड पर कंज्यूम करेंगे दुनिया और वैसी बनेगी, क्योंकि हम वही वाइब्रेशन क्रिएट कर रहे हैं। तो सुबह का समय अपने लिए होता है, और फिर सारा दिन में तो सुबह ये संकल्प दोहराने हैं कल, और एक टाइम और दोहराना है भोजन करने से पहले, क्योंकि अन्न जैसा होता है वैसा मन होता है। आपने संकल्प किया मैं निडर हूँ, मैं निश्चिंत हूँ, मैं सदा खुश हूँ, लेकिन जिसने आपका खाना बनाया आज वो चिंता में था, या खुद आप जब खाना बना रहे थे तो आप किसी चिंता में थे, तो आपके खाने के अंदर चिंता की एनर्जी है। फिर हम कहते हैं हम तो रोज़ संकल्प करते हैं, हो क्यों नहीं रहा? क्योंकि खाने से इमोशनल इन्फेक्शन कैच होती है। इसलिए बहुत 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 इम्पोर्टेंट है कि भोजन करने से पहले कौन-कौन बिना हाथ धोए खाना खाता है? कोई भी नहीं। आप बिजी होते हैं तो भी हाथ धोते हैं या नहीं धोते? क्यों धोते हैं? क्योंकि अगर हमने हाथ नहीं धोए तो कोई ना कोई इन्फेक्शन कैच हो जाएगी। इसी तरह जैसे हम हाथ धोए बिना कभी खाना नहीं खाते, हम भोजन की एनर्जी चेंज किए बिना कभी खाना नहीं खाते, कभी भी नहीं खाना खाते, खा ही नहीं सकते, क्योंकि हमको उसका इम्पैक्ट पता है कि जिसने वो खाना बनाया है, जिस वातावरण में वो खाना बना था, जहाँ से वो सब्जी आई थी, जिस शहर का वो पानी था, सब कुछ उसके अंदर है। और अगर उसको कंज्यूम किया तो वैसे ही बन जाएंगे। इसलिए 10 सेकंड रुककर उन संकल्पों को अन्न के सामने दोहराना है। अगर आपके घर में कोई बात चल रही है, रसोई से वो बात ठीक की जा सकती है। सिर्फ खाना बनाते समय वो संकल्पों को घुमाते जाओ खाने के साथ, आटे में उसको गूंद गूंद के और, और टाइट से गूंदो और उसमें डालते जाओ, तुम शक्तिशाली हो, तुम्हारा हर निर्णय सही है, तुम्हारा हर कर्म श्रेष्ठ है, हमारे परिवार में रिश्ते बहुत मजबूत हैं, हमारा परिवार एकजुट है। आप आटे में गूंदते जाओ, रोटी पर बेलते जाओ, दाल में कड़छी घुमाते जाओ, 3 दिन बाद वो बोलेंगे पता नहीं हमारे को क्या हुआ, आज हम इनके साथ इतने अच्छे से कैसे बात कर रहे हैं। खाना जैसा अन्न वैसा मन, ये एक लाइन नहीं है, ये एक पावर है, ये एक पावर है और इस पावर को हर घर में यूज़ करने की ज़रूरत है। बाहर से खाना नहीं ऑर्डर करना, आपको पता ही नहीं होगा क्या घूम गया उसके अंदर। अपने मन को कमज़ोर करने का एक सिंपल तरीका, कहीं भी खाना खा लिया, पता ही नहीं किसने बनाया है, पता ही नहीं किसने बनाया, कौन से वातावरण में बना है, कौन से धन से बना है, कौन सी स्थिति में बना है। तो इमोशनल इन्फेक्शन तो पता नहीं कितने लोगों की कैच कर ली है।
धन सात्विक होना चाहिए, बनाने का तरीका सात्विक होना चाहिए, अन्न सात्विक होना चाहिए। मन के लेवल पर ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बहुत इजी हो जाएगा उसको शांत रखना। तो खाना खाने से पहले उन धन संकल्पों को दोहराएं। कर सकते हैं? कर सकते हैं? तो टेन सेकेंड सुबह, टेन सेकेंड रात को, टेन सेकेंड तीन टाइम। और हम तो हर बार पानी पीने से पहले भी करते हैं, क्योंकि पानी वाइब्रेशन अब्जॉर्ब करता है। जैसा अन्न वैसा मन, जैसा पानी वैसी वाणी। तो हमें तो पता है ना ये सब कुछ, हमें तो पता है। तो ये सिर्फ एक लाइन है क्या, जैसा पानी वैसी वाणी? इसका मतलब पानी में जो वाइब्रेशन होंगे वो मेरी वाणी बन जाएगी। तो क्यों ना पानी में अच्छे वाइब्रेशन डालें तो हमारी वाणी क्या हो जाएगी? करना चाहिए नहीं करना चाहिए? Simple simple. तो ये सारी चीज़ें हैं मेडिटेशन। ये है राजयोग। राजयोग एक लाइफस्टाइल है। कैसा सोचना, किस तरह के शब्द उच्चारण करना, कैसे अन्न स्वीकार करना, कैसे अन्न बनाना। तो रिश्ते सारे बदल जाते हैं, शरीर का स्वास्थ्य बदल जाता है और मन तो टेन ऑन टेन हो ही जाता है, हो नहीं जाता है। हम उस समय में आके पहुँचे हैं जहाँ मेडिटेशन अब एक ऑप्शन नहीं है, एक नेसेसिटी है। हर घर में एक को करना है और पूरे घर की वाइब्रेशन को क्या करना है, ऊपर उठाना है। तो कल से इसी हॉल में तीन दिन के लिए मेडिटेशन का कोर्स चलेगा कि मेडिटेशन कैसे करनी है, और जो हमने आज जस्ट स्टार्ट किया है उसको तीन दिन क्या किया जाएगा और गहरा, कि जब तक हमारी वो सोच हाई वाइब्रेशनल एनर्जी न बन जाए। और उस हाई वाइब्रेशनल एनर्जी को क्रिएट करने का सहज तरीका परमात्म शक्ति के साथ आत्मा का कनेक्शन जोड़ना। तो वो सिर्फ हमारी वाइब्रेशन नहीं, उसके साथ उसकी वाइब्रेशन भी जुड़ जाएगी। तो कल से टाइमिंग, दो टाइमिंग है, हाँ तीन दिन है कल से। तो सैटरडे संडे तो वैसे ही छुट्टी होती है, तो सैटरडे संडे मंडे तीन दिन, दो टाइम है, दोनों में से आप कोई भी एक टाइम चूज़ करेंगे, सुबह सात से आठ या शाम को छः से सात। सुबह सात से आठ या शाम को छः से सात। कन्वीनियंट टाइमिंग है ये दोनों टाइमिंग कन्वीनियंट है। कौन कौन निकाल सकता है एक घंटा तीन दिन के लिए? हाथ उठाइए। कौन नहीं निकाल सकता तीन घंटा? हाथ उठाइए। तीन घंटा नहीं निकाल सकते?
हाँ वही एक घंटा मतलब तीन दिन एक घंटा, हाँ तीन घंटा एक दिन नहीं, एक दिन एक तीन दिन एक एक घंटा, ये इन्वेस्टमेंट है। और ये भी वैसे कभी संकल्प नहीं करना चाहिए कि मेरे पास टाइम नहीं है, बिल्कुल अच्छा संकल्प नहीं होता। क्या संकल्प करना चाहिए? मेरे पास टाइम ही टाइम है, मेरे पास जितना टाइम चाहिए उससे ज़्यादा टाइम है। टाइम नहीं है ये लाइन अच्छी नहीं होती है। तो अच्छा, फ़ोन नंबर भी एक रख लीजिए इनकेस आपको कुछ पूछना हो तो, seven nine eight seven seven nine eight seven six double eight six three seven, seven nine eight seven six double eight six three seven. तो हम यहीं पर इसी हॉल में कल से सैटरडे संडे मंडे एक घंटा मेडिटेशन की विधि को सीखकर, जिससे संकल्पों की सिद्धि और बढ़ जाती है और हमारा वो टेन वन टेन पर पहुंचना बहुत ईजी है। लेकिन तब तक मतलब कल सुबह छः बजे, छः बजे ना सुबह का टाइम, हाँ सात बजे, तो या तो हम कल सुबह, किस किस को सुबह का टाइम सूट करता है हाथ उठाइए। वैसे सुबह का टाइम बहुत अच्छा होता है, सुबह प्रेफरेबल होता है आना। और किसको शाम का टाइम सूट करता है? और अगर बाई चांस किसी को ये दोनों टाइम सूट ना करते हो, क्योंकि हमने आपको ऑप्शन नहीं देना बहाना देने का, अगर बाई चांस आपको ये दोनों टाइम ना सूट करते हो तो आप इस फ़ोन नंबर पे बात करके आप अपने चॉइस का टाइम फिक्स करिए। और कुछ बताइए ऑप्शन। अगर बाई चांस आपको ये तीनों दिन सूट ना करते हो तो आप कोई भी दिन चूज़ कीजिए और उस कोई भी दिन पर कोई भी टाइम चूज़ कीजिए, लेकिन खुद को शक्तिशाली बनाइए। परिस्थितियाँ बहुत फास्ट बदल रही हैं। अगर अभी भी अपनी शक्ति को नहीं बढ़ाया तो बातें कुछ ऐसी आती हैं कि उसके बाद शक्ति बढ़ाने की भी चांस नहीं मिलती है। परिस्थिति हम पर हावी हो जाती है। इसलिए ये कभी नहीं सोचना मेरे पास टाइम नहीं है, कहना हम जा रहे हैं पूरे परिवार के लिए शक्ति कमा कर लेकर आने के लिए है। हर घर में एक पैसा कमाने वाला चाहिए, उससे घर चलता है, और अब हर घर में एक शक्ति कमाने वाला चाहिए ताकि उसी से घर चलेगा। अब हर घर में शक्ति चाहिए, धन तो आ ही गया है, सामान भी आ गया है, लेकिन हर घर में शक्ति चाहिए। चलिए एक मिनट साइलेंस में बैठेंगे। कुछ भाई बहनें नीचे भी बैठे हुए हैं और परमात्मा ये कहते हैं कि हम कहाँ बैठे हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि कई बार हम जब दूर बैठते हैं तो हम एक लो एनर्जी संकल्प क्रिएट करते हैं कि हम तो दूर बैठे हैं, हम तो नीचे बैठे हैं। उसको कन्वर्ट करिए, क्या कन्वर्ट करेंगे? हम मन की सीट पर सबसे आगे बैठे हैं और हमने आज सबको जो डिस्कस किया सबसे अच्छा मैं इम्प्लीमेंट करूँगा। ये अपने आप को दुआ दीजिए। हम शारीरिक रूप से कहाँ बैठते हैं वहाँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम मन के रूप से कहाँ बैठे हैं उस पर हमारी डेस्टिनी डिसाइडेड है। सो सीधा होकर बैठकर अपने मन को टेन ऑन टेन वाली स्थिति में लाकर हर परिस्थिति के लिए सही सोचने वाला मैं शक्तिशाली आत्मा, बातें, लोग, परिस्थितियाँ वो तो हैं, लेकिन मेरी सोच ऊपर उठाएं। मेरा हर संकल्प दुआ है, मेरा हर बोल आशीर्वाद है। मेरे पास संकल्पों की सिद्धि है। मैं दिव्य आत्मा, शक्तिशाली आत्मा हूँ। परमात्मा की शक्तियों का सुरक्षा कवच मेरे चारों तरफ है। मेरे संकल्पों से परिस्थिति बनती है, मेरे शब्दों से भाग्य बदल जाते हैं। मेरे बोल उनके लिए वरदान बन जाते हैं। मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ, सदा शांत, स्थिर, अगले 24 घंटे होमवर्क, अपने मन को टेन ऑन टेन। उस स्थिति को पाना नहीं है, उस स्थिति में जीना है। वो टेन ऑन टेन है, बनना नहीं है, वो है। अब उस स्थिति में जीना है। अटेंशन, वो एक ही चीज़ है जो मेरे कंट्रोल में है। मेरा मन परफेक्ट है, शुद्ध है, श्रेष्ठ है, दुआओं की भाषा सोचता है, हमेशा टेन ऑन टेन है, ऑलवेज ऑलवेज। हम यहाँ से अपने घर पहुँचने तक मौन में रहेंगे। मौन आत्मा की शक्ति को बढ़ाता है, शब्दों पर संयम लाता है, और वो समय अपने आप के साथ के लिए है। जीवन में बहुत सारी बातें हैं जिनके लिए अपनी सोच को बदलना है, घर पहुंचने से पहले बदलना है। तो बिल्कुल साइलेंस में उठेंगे, जैसे जैसे बताया जाएगा वैसे ही उठेंगे और घर पहुंचने तक साइलेंस में रहेंगे। कोई भी परिस्थिति आ जाए, इसमें कल्याण है। कोई भी व्यवहार हो, दुआ देनी है। हर संकल्प से खुद को, उनको, शरीर को और प्रकृति की हीलिंग नेचुरल हो रही है। सबसे पहले जो बाहर बैठे हैं भाई बहनें, आप उठेंगे। जो बाहर बैठे हैं जगह बनाएंगे, बिल्कुल साइलेंस, जैसे कोई नहीं है।
आगे की तीन लाइन उठेंगे, आगे की तीन लाइन उठेंगे। घर तक मौन में रहेंगे। उन संकल्पों को एक बार दोहरा लीजिए घर पहुंचने से पहले, रात्रि का भोजन करने से पहले और सोने से पहले, और फिर सुबह उठते ही मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ, मैं सदा शांत हूँ, स्थिर हूँ, मैं सदा खुश हूँ, निडर हूँ, निश्चिंत हूँ, शरीर स्वस्थ है, निरोगी है, सफलता निश्चित है, रिश्ते मजबूत हैं, धन भरपूर है। हर संकल्प को बदलिए, भाग्य बदल जाएगा।